सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असाने से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी और आप सभी का सवागत हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं वीजिनिंग के अंदर बलर्ड रिलेशन के बारे में दोस्तो बलर्ड रिलेशन में से एक कोस्टन डेफिनेटली हर बार आता है तो इसके बारे में हमें पता होना बहुत जरूरी है और दोस्तो अगर आप ध्यान से करोगे तो ये जो अपना टोपे का बिलकुल असानी से आप ये कोस्टन कर सकते हैं और आज की वीडियो में आ ऐसे question भी दिखाऊंगा जो बिल्कुल डिटो कोपी बिल्कुल डिटो कोपी रिपीट हुए हैं तो ये वीडियो आप पूरा देखना और ध्यान से देखना था कि आपको अच्छे से समझ में आसके तो चलिए दोस्तों हम जानते हैं दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहां पर बता दो कि हमारे लिए ओल्ड पेपर करना हद से ज्यादा important है आप चैए paper first की बात कर लो है paper second की दोनों के दोनों पेपर हमारे लिए करना बहुत जरूरी है इनके old paper कीजी अगर आपको net plus जारफ लेना है तो और अभी हम आपको दिखाऊंगा कि ये कितने ज्यादा important है तो चलिए हम शुरुआत करते हैं देखे दोस्तों ये हमरे जुलाई 2018 का question paper है जो re-exam हुआ था, दोबारा exam हुआ था कुछ लोगों का हुआ था अगर आपको पता हो थो तो उसके अंदर ये question आया था दोस्तों ये question आप देखी यहाँ परसन चिने के स्थान पर दिये गए कूट में से सुमचित विकल्प को चुनिये ये इन्होंने दिया है गाए दूद, मदुमक्खी सेद, सिकसक इसमें हमें बताना है तो इस cancer हम बिल्कुल असानी से दे सकते हैं और यही question बिल्कुल डिटो कोपी आया है पहले मापको वो दिखा देता हूँ ठीक है ये तो आपने देख लिया जैसे जुलाई 2018 का है और पहले कब आया है ये मापको दिखा देता हूँ चलिए, ये देखे दोस्तो ये हमारा जून 2013 का question पेपर है और इसके अंदर बिल्कुल शेम डिटो कोपी ये ही question आ गया देखे, इसमें मदुमक्खी सहेद, गाए दूद और सिकसक दिया हुआ उसमें क्या था कि ये जो गाए दूद है, ये पहले दिया था, ये बाद में दिया था इस तरह था, तो यानि कि बिल्कुल shame है दोस्तो अगर किसी ने ये पहले question किया है तो अब जो question आया था बुलका, उसका answer बिल्कुल रसानी से दे सकता है तो दोस्तो यहां से आप देख सकते कि हमारे लिए old paper करना कितना ज्यादा जरूरी है और इसके अलावा भी दोस्तो मैंने वीडियो काफी बनाई हुई है जिसके अंदर मैंने बताया है कि जुलाई 2018 में कितने question repeat हुए थे करीब 18 question ऐसे थे दोस्तो जो बिल्कुल डिट्टो copy repeat हुए थे तो दोस्तो हमारे लिए paper first or second old paper करना बहुत ज्यादा जरूरी दोस्तो अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से study करने के लिए हमारा paid course भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 unit के study notes देते हैं theoretical videos देते हैं इसके साथ 2012 से लेके December 2019 तक old year question paper देते हैं with topic wise question जैसे कि आज तक research के question आ चुके हैं teaching के question अलग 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 करके हैं इस तरीके से सभी 10 unit के question हैं आपको अलग अलग किये हुए मिलेंगे इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 unit के live mock test देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा paid course जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस whatsapp number पे contact कीजिए हम बात करते हैं आज के questions के बारे में करते हैं blood relation के बारे में तो चलिए हम आपको कुछ steps बताता हूं जिनको आप ध्यान में रखके बिलकुल असानी से question कर सकते हैं दोस्तों सबसे पहले तो देखिए हमें question के अंतर एक लड़का या लड़की और तो बोढ़ा बोज़ूर भी इस तरह से कुछ दिया हुआ होता है तो हमें क्या करना है कि अगर कोई male है तो उसके सामने plus का निशान लिखेंगे और अगर कोई female है तो उसके सामने minus का निशान रखेंगे क्योंकि इस से हमें कोई confusion नहीं होगा हमें पता सल जाएगा कि कौन लड़का और कौन से लड़की है देखें अगर कोई R नाम का लड़का है तो उसके आगे R पलस लिखेंगे और अगर लड़की है तो S माइनस इस तरह से लिखेंगे कोई भी हम नाम दे सकते है जैसे SP, R, Q जो भी हमें देना है बस पलस और माइनस का हमें ध्यान में रखना है और आगे आता है दोस्तो टिप्स नमर टू इसके अंदर क्या होता कि अगर हमारा सेम लेवल है जैसे कि बाई बहन है या कोई चाचा कलड़का है या पती-पतनी ह अगा है दोस्त है तो उसके अंदर हम इस तरह से denote करेंगे ऊस्छे थीक है और तैसरे नमबर पे आता है दोस्तो अगर हमसे एक S,TP इब्स, ऊपर कोई रिस्त है हमारा जैसे कि हमारे पापा हो गAY, हमारे चाचा हो गया या इस तरह से कोई भी हो गया तो उसके लिए हम क्य करेंगे इस तरह से उपर से लेके नीचे इस तरह का साइन लगाएंगे और आगया ता दोस्तों अगर हम से दो लेवल उपर का कोई रिस्त है जैसे कि हमारे कोई दादा है नाना है दादी है या नानी है इस तरह का कोई रिलेशन है तो इसमें हम इस तरह का पोजिशन इस तर देखिए दोस्तों ये हमारा question number 24 है एक महिला ने अपने पती से राकेस का प्रीचर कराते हुए कहा अब दोस्तों हमें यहाँ पे एक एक लाइन को लेके चलना है थोड़ी थोड़ी लाइन को लेके चलना है ताकि हमें असानी से सहमज में आसके ये देखिए दोस्तों यहाँ अपने पती से राकेस का प्रीचर कराते हुए अपने पती ये इसका husband हो गया ठीक है और राकेस का प्रीचर ये देखिए ये राकेस है ये महिला है अपने पती से राकेस का प्रीचर करवा रही है तो अब हम आगे देखते कि आगे question में क्या कहा है इसके भाई के पिता अब दोस्तों हमें एक एक जो step ना वो बड़े ध्यान से कर ना अब raak से लख दिया फिर आगे भाई लख दिया इन दोनों के सामने पलस पलस लगा दिया तो हमें पता से लगा राए कि यह email है और फिर हमने ये इस तरह से लिख दिया इस तरह से horizon लिख दिया horizontal sign दे दिये इस से क्या पता से रहा है कि इन दोनों का लेवल सेम है और इसके भाई के पिता पिता को हमने यहाँ पे लिख दिया इतना लिख दिया दोस्तों आगे हम देखते हैं आगे क्या है कि इसके भाई के पिता इसके भाई के पिता इसके भाई के पिता मेरे दादा के इकल टेलोते प१तर होगे यहाँ प महिला के दादा के इकलोते प१त्र होगे यहाँ प थीजा है यहां से हमें पता चल रहा है तो दोस्तों याँ से क्या होगा की अब देखिए दादा का बेटा क्या होता है अपना और इसने कहा है कि इकलोते पुत्र इकलोते पुत्र का मतलब क्या हुआ उसका बाप यानि कि जो महिला है उसका पिता और राकिस का भाई है उसका पिता ये दोनों के दोनों एक ही आदमी है तो क्या हुआ इसका मतलब कि जो महिला है राकेस है और ये राकेस का भाई है ये तिनों के तिनों आपस में भाई बहन है तो इससे हमें अपना जो अंसर आएगा दोस्तों वो क्या आएगा कि जो महिला है वो राकेस की क्या लगती है बहन लगती है तो दोस्तों यहां से देख सकते हैं कि जो महिला है वो राकिस की क्या लगती है बहन लगती है तो इस तरह से यहां पे हम बिल्कुल असानी से कॉशन कर सकते हैं और दोस्तों आप इस वीडियो को रोक के देख लेना आसानी से ये ग्राफ आपको समझ में आ जाएगा और अगर कोई बात समझ में ना है तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं और आगे देखते हैं अगे कौन सा कोशन है अब ये देखे दोस्तों हम अगला कोशन देखते हैं 24 इ यानि कि अजे ने राकेस से पूछा एक बुजूर्ग की और इसारा करते हुए कि वो कौन है यानि कि ये बुजूर्ग है इसके और इसारा करते हुए अजे ने राकेस से पूछा कि ये कौन है ठीक है आगे देखते हैं राकेस ने कहा अब देखो राकेस बता रहा है ये जो राकेस है ये बता रहा है कि उसका बेटा मेरे बेटे का चाचा है यानि कि उसका बेटा बुजरुग का बेटा ये हमने लिखे लिए ड्रोप डाउन नीचे की तरफ है ऐसे लिखे लिए बुजरुग का बेटा राकेस के बेटे का चाचा है तो दोस्तों यहाँ पे आप एक इस figure को अच्छे से देखिए और इसमें जो बाते लिखिए इन दोनों को पढ़िए आपको ये पुरा का पुरा ग्राफ बिल्कुल समझ में आजाएगा अब देखे दोस्तों आगे हम देखते हैं कि ये देखे इसने कहा है कि मेरे बेटे का चाचा यानि कि मेरे बेटे का अं अपना वो होता है बाप होता है और यहां पर देखे दोस्तों हमें पता चल रहा है कि राकिस के बेटे का चाचा हो गया यह ठीक है और जो अपने बेटे का चाचा जो होता है वो अपना क्या होगा अपना भाई हो जाएगा और अपने भाई का जो पिता होता है वो अपना ही पिता होता है तो यहां से अपना answer क्या जाएगा दोस्तों यह फादरा जाएगा यहां से आप देख सकते हैं तो दोस्तों इस ग्राफ को आप अच्छे से देखन आपको बिलकॉल अच्छे से समझ में आये गा अगर दोस्तों एक जो और यहां पे ध्यान देने वाली है कि हमने पलस और माइनस कहीं भी नहीं लगाया तो दोस्तों पलस माइनस का यूज हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि इसके अंदर सभी के सभी मेल की बात हो रही है कहीं भी फीमेल का जिक्र नहीं है तो इसलिए हमने पलस माइनस का जो ट्रिक है वो यहाँ पे हमने नहीं लगाई अब यह देखें दोस्तों हमारे पास अगला कॉर्शन है इसमें कहा है कि C और D बहने हैं तो सबसे पहले हमने C और D का रिलेशन यहाँ पे इस तरह से लिखे लिया C और D दो बहने है उसके बाद में A और B भाई है उसके बाद में हमने A और B दोनों का लिख लिया A और B दोनों भाई है और इनके सामने पलस पलस निसान लगा दिया अब देखिए E जो है A का पुत्र है E जो है A का पुत्र इस तरह से हमने लिख लिया जो यह E है A का बेटा है इस तरह से हमने लिख लिया अब देखिए और D का भाई है यानि कि E जो ए A का तो पुत्र है और D का भाई है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरह से हमने यह लिख दिया और यहाँ पे हमने ब्रदर लिख दिया अब देखते हैं कि B का C से क्य संबंद है यानि कि इस B का इस C से क्या संबंद है ये हमें देखना है तो देखिए हम किस तरह से निकालते हैं सबसे पहले यहां पर देखिए कि इसने पहले का था कि C और D बहने ये दोनों की दोनों बहने है यानि कि जो रिलेशन D का B के साथ होगा वही C का B के साथ होगा अब हम देखते कि D का B के साथ क्या relation है अब देखे यहां से हमने जब graph draw किया था तो उसमें पता चला कि जो D है वो E की बेहन है यहां से हमें पता चल रहा है ठीक है और जो E है E जो है A का बेटा है तो क्या हुआ धी है वो A की भी बेटी हो गई यहां से आपको पता चल रहा है क्योंकि अब इसमें देए दोस्तो E जो है A का बेटा है ठीक है और जो E है D का भाई है तो क्या हुआ कि जो D है D A की बेटी हो गई यहां से हमें पता चल रहा है ठीक है और A जो है B का भाई है यानि कि अब क्या होगा यहां से हमारा क्या निकल के आ रहा है कि जो B है वो D का क्या हो जाएगा चाचा हो जाएगा यानि कि यहां से हमें क्या पता चल रहा है कि D और B का क्या संबन्ध है चाचा का रिलेशन है इसके अंदर तो दोस्तो आप ये ग्राफ देखना आपको बिल अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंती का बटन जरूर दबाएए तके आप हमारी आने वाली वीडियोज को साने से देख सके हैं थैंक्यू दोस्तों हम बात करेंगे coding decoding के बारे में दोस्तो coding decoding के अंतर जैसे कि आप सभी को पता है कि एक question definitely हर बार आता है तो ये करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और दोस्तो coding decoding करने से पहले हमें basic alpha bit के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है जैसे कि M कितने नंबर पर आता है K कितने पर आता है W कितने पर आता है इन सभी के बारे में हमें पता होना चाहिए इनकी counting के बारे में पता होना चाहिए तो आज की वीडियो में हम इसी के बारे में देखेंगे और दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद आप कभी भी जिंदगी में अलफा वेट की काउंटिंग नहीं भूलेंगे दोस्तों question paper में हमें फटाक से पता चलना चाहिए कि Q कितने पे आता है, M कितने पे आता है, J कितने पे आता है, U कितने पे आता है अगर हम एक second के अंदर पता कर लेते कि कौन structure कितने पे आता तो हम बिल्कुल असानी से question कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब हम इसी के बारे हम जानते हैं कि आप किस तरह से इनको जल्दी से याद कर सकते हैं देखिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं A, B, C, D, E देखिए ये A, B, C, D में पहले 5 अक्षर ये बिल्कुल असान होते हैं कोई भी बंदा याद रख सकता है कि C कितने पहले पहले है, D कितने पहले पहले हमें इसी तरह से लाश्ट के अंदर X, Y, Z जो होता है इनको भी हम बिल्कुल असानी से याद रख सकते हैं कि ये 24 पहले है, Y 25 पहले है और Z 26 पहले है दोस्तों कहने का मतलब यह है कि सिरू के जो पांच अकसर और लाश्ट के तीन अकसर यह हमें याद रखना बहुत आसान है यह हम बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं और अब हम आगे देखते हैं कि आगे कौन शेक्सर है अब देखे दोस्तो इसके अंदर हम बात करते हैं आगे F और P के वारे में बात करते हैं देखे दोस्तो F और P के अंदर अगर हम कुछ समानता देखे तो इसके अंदर क्या निकल के आएगी सबसे पहले हमें इसमें क्या करेंगे दोस्तों ये देखे F और P दोनों को उल्टा करने पर हमें 6 की आकरती मिलती है F और P को देखे हम दोनों को उल्टा कर देंगे इस तरह से तो ये हमें कुछ-कुछ 6 के जैसा मिलेगा और दोस्तों 6 से हमारे कितने नंबर बनते हैं एक तो 6 बनता है, एक 16 बनता है ठीक है, और दोस्तों हमें पता है कि 26 पे तो हमारा Z आता है तो ये 26 तो ऐसे कट हो जाएगा यहाँ पे फिर बच्छा हमारे पास 6 और 16 तो इसका मतलब क्या हुआ, F जो है, वो कितने पे आजाएगा च्छे पे और P है वो आजाएगा, शोहला पे आजाएगा इस तरह से आप इसे बिल्कुल असानी से याद रख सकते हैं देखिए, यहाँ से हमारे 6 नंबर से 2 अकसर हो रहे, P और F हो रहे हैं तो चलिए, अब हम आगे देखते हैं, आगे कौनशा अकसर है, अब देखिए, आगे हैं हमारे पास G और Q अब इसमें भी देखिए, दोस्तों, हम समानता देखने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों में common क्या है देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि G इस तरह से लिखते हैं, और Q इस तरह से, जी के अंदर यह देखिए, दोस्तों, यहाँ पर हम साथ के जैसा यह दिखाई दे रहा है हमें और इसी तरह से Q के अंदर ये देखे दोस्तों ये भी 7 के जैसा दिखाई दे रहा है यहां से तो दोस्तों वही वात आती है कि 7 से हमारे कितने अक्सर कितने नमबर बनते हैं एक तो 7 बनता है, एक 17 बनता है, एक 27 बनता है और क्यों किसके लिए हो जाएगा सत्रा के लिए हो जाएगा तो इस तरह से इन दोनों को भी हम याद कर सकते हैं चलिए अब हम आगे देखते कि आगे कौन साक्सर है अब देखिए दोस्तो बात आती है एच से एच को हम किस तरह से याद रखेंगे देखिए दोस्तो H को हम इस तरह से लिखते हैं हम सभी को पता है और H को देखिए उपर और नीचे से इस तरह से हम मिला देखिए जो H है उपर से और नीचे से हम दोन हमने दोनों तरफ से मिला दिया इसे तो क्या बन जाएगा हमारा 8 बन जाएगा तो यानि कि फिर क्या होगा कि आई को हम बड़े बड़े में ऐसे लिखते हैं चोटे में कुछ-कुछ इस तरह से लिखते हैं तो ऐसा लिखने में यह देखिए दोस्तों यह जो है हमारा अलफावेट कुछ-कुछ नो के जैसा हमें दिखाई दे रहा है तो यहां से हमारा क्या हो जाएगा आई कितने पर आएगा दोस्तों वो नो पर आएगा तो इस तरह से हम बिल्कुल असानी से याद रख सकते हैं यानि कि देखते ही हमें पता चल रहा है और आगे देखते हम आगे कौन साक्सर आता है आगे आता है दोस्तों हमारे पास जे आता है जे को देखे हम किस तरह से याद रखेंगे जे में देखे दोस्तों ऊपर का जो है यह डंडा जो है इसे हम एक माल लेंगे और नीचे जे में जो यह मुड़ा हुआ है इसे हम बिल्कुल जीरो बना द हैं और आगे हम देखते हैं कि आगे कौन सा आता है आगे आता है दोस्तों के दोस्तों हरियाना में हमारे हरियाना में बच्चे कहते हैं कि मजाख मजाख में कहते हैं कि ए वी सीडी का गार ग्यारवां अक्सर के होगा है के होगा है तो यानि कि वो उसे में बता रहा है कि क्या के होता है 11 अक्सर के होता है तो यहां यह बिलकुल असानी से हम याद रख सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे क्या आता है आगे आता है दोस्तों हमारे पास L अब देखी L को हम किस तरह से याद रखेंगे और इसमें देखी L को हम इस तरह से लिखते आप सभी को है तो एल में हम क्या करेंगे ऊपर का जो portion है उसे थोड़ असा आगे बढ़ा देंगे इस तरह से इसे बढ़ा देंगे तो यह सेफ किसी बन जाएगी दोस्तों करीब करीब दो के आसपास यहनि की दो की बन जाएगी 2 के जैसी बन जाएगी और दो से हमारे हatore kanske क्या काउंटिंग बनते 1 दो बिदे 12- मद यह काफी लंबा हो गया यह नहीं आएगा और जो यह दोस्तों जो दो है दो पे हमें पता है तो बीच में क्या बचे जाएगा हमारा बहरा बचे जाएगा यानि कि il के तने पर आता है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा अक्सर आता है हमारे पास आगे हम लेके चलते हैं दोस्तों दो अक्सर को लेके चलते हैं एक तो हमारे पास M है और एक हमारे पास W है अब देखें दोस्तों इसमें भी वही लोजिक लगाएंगे कि M और W से देखें M और W को क्या बनता है एक तो 3 बनता है 13 बनता है 23 बनता है तीन पर हमें पता है कि C आता है और बाद में क्या रहे गया 13 रहे गया और 23 रहे गया यानि कि M कितने पर आएगा वो 13 पर आएगा और W कितने पर आएगा 23 पर आएगा तो इस तरह से दोस्तों आप बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं आगे आते हैं दोस्तों हमारे पास N हमें पता है दोस्तों हम N को दो तरह से याद रख सकते हैं कि एक तो M है वो N के बाद आता है जैसे कि M N और M हमने अभी पता है कि वो 13 नंबर पे आता है तो N कितने पे आएगा 14 नंबर पे आएगा और इसे हम एक दूसरे त जैसा लग रहा और ये भी साथ के जैसा लग रहा है तो इन दोनों को जब हम एड करेंगे तो साथ और साथ कितना हो जाएगा 14 हो जाएगा तो यहां से हम इस तरह से भी N को याद रख सकते हैं और आगे देखते हैं हम आगे कुंः आपता है आगे देखे दोस्तों आगे आता है हमारे पास O O को जैसे कि हमने अभी बताया की M, N, O, 53 एकठे आते तो उनको हम इस तरह से याद रख सकते हैं कि M आता है 13 पे, N आता है 14 पे, वो आता है 15 पे आता है ठीक है दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल उसानी से याद रख सकते हैं आगे देखते हैं, आगे देखें दोस्तों आगे हमारे पास आता है R और S अब देखी आर को हम किस तरह से याद करेंगे आर को वही बात आई दोस्तों आर को हम इस तरह से लिखते हैं और नीचे से जब हम इसे मिलाएंगे तो ये हमारा आठ के जैसा हो जाएगा ठीक है और आठ का हमने पीछे देखा था कि आठ आठ पे कौन सक्सरा आता है अगर आपको याद हो तो आठ पे क्या आता है एच आता है तो आठ से हमारे कौन-कौन सक्स अंक बनेंगे एक तो आठ बन गया एक अठारा बन गया एक अठाइस बन गया तो अठाइस हमें पता है 28 कुछ होता ही नहीं है और 8 पे हमारा Ch आता है और बच गया क्या दोस्तों हमारे पास 18 बच गया तो इसका मतलब क्या हुआ Rs कितने पह आता है 18 नमबर पे आता है तो इस तरह हम यशे बिल्कुल Saynish से याद रख सकते है PT आगे दोस्तों हमारे पास आता है T अब देखे टी को याद रखना बिलकुल असान है जैसे के हम कहते है टवन्टी टवन्टी मैच होते है हमारे यहाँ पे तो यहां से हम इसे बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं ती यानि टवन्टी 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 तो यहां से हम बिलकुल असानी से याद रख सकती है अब आगे देखते हैं दोस्तों आगे आता है हमारे पास यू को देखिए दोस्तों किस तरह से याद रखना है अब इ कि really सकते हैं यह दोस्तों हम चोटी ए वी सडी में इस से भी लिखते हैं तो इस के अंदर क्या होतन Stand है कि यह वार है हमारा के जैसा लग रहा है और यह हमारा एकบ जैसा लग रहा है तो यहां हम किस तरह से याद कर सकते हैं कि ये कितने पर आएगा 21 पर ये आएगा तो इस तरह से कुछ logic लगा के हम बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे आता है यानि कि दो वार दो दो आगया तो वी का मतलब क्या हो ये 22 पर आता है तो इस तरह से हम वी को बिलकुल असानी से याद रख सकते हैं तो इस तरह से दोस्तों हमारे सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो पढ़ी असानी से चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं कोडिंग डिकोडिंग से रीपीट होने वाले कोशन के वारे में और उनकी प्रैक्टिस करते हैं दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक ऐसा कोशन दिखा देता हूं जिसे देखके आप हैरान रहे जाएंगे और मेरे से ये कहेंगे कि सर आपने ये वीडियो पहले क्यों नहीं बनाई तो चलिए दोस्तों वो कोशन देखते हैं देखे दोस्तों ये हमरा जुलाई 2018 का को 22 इसके अंदर देखे दोस्तों ये जो सीरीज ओपर दी हुई है इसे आप एक और बिलकुल अच्छे से देखिए ध्यान में देखिए देखिए मैं बता रहा हूं आपको इसके अंदरे ABD, DGK, HMS, MTB और SBL ठीक है दोस्तों यहां पर आपने देख रही और अब हम देखते कि पहले कहां पर रिपीट हुई है अब यह देखिए दोस्तों यह है हमारा नवंबर 2017 का कोश्चन पेपर इसमें ही यही कोश्चन नमबर देखिए दोस्तों 22 नमबर कोश्चन इसमें देखिए ABD, DGK, HMS, MTB दोस्तों यहां से आप देख सकते कि बिलकुल शेम कोश्चन ह आपको एक बार फिर से मैं यह दिखा देता हूं यह देखिए दोस्तों इसके अंदर यह रहा बिलकुल सेम कोश्चन है ABD, DGK, HMS, MTB और इसमें जो है एक्स्ट्रा दोस्तों SBL दिया हुआ है और इसके अंदर क्या था इसके अंदर SBL नहीं दिया हुआ था अगली सीरीज इन्हों ने पूछी हुई थी तो अगली सीरीज क्या है दोस्तों SBL है तो यहां से आप देख सकते दोस्तों यह कोशन बिलकुल डिटो कोपी बिलकुल डिटो कोपी आप देख सकते हैं यहां पर रिपीट हुआ है यह देखिए दोस्तों इसमें नवंबर 2017 के इंदर यहां बिलकुल डिटो कोपी कोशन रिपीट हो रहे हैं बार बार और दोस्तों हमने इसके अलावी और दोस्तों हमने इसके अलावा भी काफी तरह की वीडियो बना रहे हैं जैसे कि टीचिंग से रिसर्च से और कम्निकेशन वगरा से किस तरह से कोशन रिपीट हुए हैं आज त और उन्हें एनलाईज करते हो देखते हो कि किस तरह के question repeat हो रहे हैं कौन से topic repeat हो रहे हैं तो दोस्तों मैं आपको विश्वास के साथ कहता हूं कि आपका exam मेट क्लियर हो जाएगा बिल्कुल असानी से हो जाएगा किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से सभी 10 यूनिट के लाइव मोक टेस्ट देते हैं तो जल्दी से जल्दी हमें इस वाट्सप नमर पर कॉंटेक्ट कीजिए तो इसमें देखते हैं कि किस तरह से करेंगे दोस्तों इसमें इस तरह से सीरीज दी हुई होते हैं और हमें देखना कि अगली सीरीज क्या आएगी दोस्तों इसके लिए आप क्या कीजिए सबसे पहले जो digit दी हुई है यहाँ पी यह इस तरह से आप लिख लीजिए सभी की सभी और अपक्या करिए दोस्तों जो pronasht के दो अकसर है जैसे बी और डी इसने दिया हुआ है इनकी number लिखिए और आपना पहले से start मत कीजिए first से start मत किजिए क्योंकि first से जो examiner है वो हमें confuse करने की कोशिस करेगा ठीक है तो हम last के जो डो digit है उन से शुरुवात करते हैं अब देखे सभी की जो बीच की और last की जो digit है उनके अक्से वो अंखम लिख लेंगे इसमें देखे दोस्तों जैसे कि यहां पर देख सकते भी दो पर आता है कल मैंने आपको सिखाया था कि किस तरह से है यह जी अपना 7 पर आता है फिर M 13 पर आता है टी 20 पर आता है और भी फिर 2 पर आता है ठीक है इस तरह से हमने बीच के लिए लिए उसके बाद में लास्ट का जो अक्सर है उसके लिए हलेंगे हम जैसे कि D हमारा 4 पर आता है के हमारा 11 पर आता है S हमारा 19 पर आता है B फिर हमारा 2 पर आता है और L हमारा फिर 12 पर आता है अब देखे कि दोस्तों अब हमें क्या करना है अब यह देखिए जो बीच के दोनों के दोनों अक्सर है इनके अंदर देखिए डिफ्रेंस कितने का है यहां पर आप देख सकते हैं इनका डिफ्रेंस पांच का है फिर आगे देखते हैं इन दोनों में कितने का डिफ्रेंस है आगे इसमें 8 का और आगे जो अक्सर आएगा दोस्तो ऐलफा वेट आएगा उसके अंदर डिफरेंस कितने का होना चाहिए 9 का डिफेरेंस हमारे पास होना चाहिए ठीक है और इसी तरह से अब हम नेचे देखते हैं यानि कि-ди हमारा 4 पे होता है K हमारा 11 पे इस तरह से हमने लिख लिए यह तो इन दोनों में देखते हैं तो 7 का डिफरेंस है और फिर K और S के अंदर देखते हैं आठ का है फिर S और B के अंदर 9 का है और फिर B और L के अंदर दोस्तों 10 का अंतर है इस तरह से हम देख सकते हैं तो अगला जो अंतर आएगा वो कितने का आएगा 11 का अंतर आएगा तो दोस्तों हमें क्या करना है कि यहां पर जो बी है इसमें प्लस 9 करेंगे बी और यानि कि बी में 9 जोड़ेंगे बी अपना 2 पे होता है और 9 जोड़ेंगे तो 11 हो जाए 11 यानि कि के यानि कि हमारा भीट हो एक्सर होगा फोगा उपना के और क्या होगा लाश्ट लास्ट का यहां पर plus क्रेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तो 23 हमारा हो जाएगा और 23 पे हमारा कौन सा अकसर आता है दोस्तो आपको पता है हमारा आता है डवलू आता है तो हमारा जो अंसर है वो क्या हो जाएगा दोस्तो यह हो जाएगा ओप्सन नमबर 3 और यहाँ पे एक चीज और देख सकते हैं दोस्त ये झाल सकते हैं इस कोस्षिण को तो आगे कौन कोस्षिण है अब देखे दोस्तों ये वी हमारा जुलाई के अंदर आया था इसे हम किस तरह तरह से करेंगे इसमें देखें दोस्तों एक कोड दे देते हैं वो कहते हैं कि इस कोड को इस तरह से लिखते हैं तो इस कोड को कोलकता को हम कैसे लिखेंगे अब ये देखे दोस Tो जुलाई 2018 का कोशन पेपर है इसके अंदर इन्होंने कहा है की वारानसी को हम इस तरह से लिखते हैं तो कुल कता को हम किस तरह से लिखेंगे अब देखे दोस Tो इसके अंदर हमें क्या करना है सबसे पहले हम वारानसी और ये जो है digit इन दोनों को हम इस तरह से लिख लेंगे और फिर उनकी हम numbering देंगे numbering देने के बाद दोस्तों हमारा question बिलकुल असान हो जाता है यह देखिए इन सभी की हमने यहाँ पे देखिए हमने इन सभी के numbering दे दी है और numbering के बारे मैंने कल वीडियो डाली थी वहाँ से आप असाने से देख सकते हैं कि किस तरह से हमें number याद रखने है मैं और आगे फिर नीचे भी हमने दे दिया है तो अब इन में हम डिफरेंस देखते हैं अब देखिए इन दोनों के अंदर डिफरेंस एक का है फिर अगे बहकर दोन ben से इसके इन्दर भी ऑनला चाहिए एक, दो, तीन, चेर, पांट, छे, साथ, आठ', का difference होना चाहिए, यानि कि कोल कता के अंदर हम क्या करेंगे, के के अंदर हम एक add करेंगे, तो क्या होगा, के कीतने पे होता है अपना, ग्यारा पे होता है, और एक add करेंगे, तो कितना हो जाएगा बारा हो जाएगा और बारा नमबर पे अपना क्या आता है एल आता है और एल से दोस्तों हमारे कौन कौन से उप्सन बन रहे हैं एक तो उप्सन नमबर फॉर और एक उप्सन नमबर एक बन रहा है ठीक है यहां से हमारे यह जो दोनों यह यहां से कट हो तो इस तरह से आप दोस्तों असानी से और जल्द से जल्द कोशन निकाल सकते हैं हमें सभी के सभी डीजेट निकालने की जरूरत नहीं है हम कोई वी चार या पांच निकाल के कोशन फाइंड आउट कर शकते हैं तो आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा कोशन है और आग और इसका जो code दिया इन्होंने ये दिया है और आगे हमें elephant का बताना है तो देखिए इसके अंदर हम क्या करेंगे सबसे पहले जो covalent है सबसे पहले अपना जो covalent है और कोड़े हमि यहां पर हम यहां पर लिख लेंगे इस तरह से लिख लेंगे और उसके बाद में वही दोस्तों करेंगे कि हम इसमें numbering देंगे सभी की सभी numbering देंगे यहां इस तरह से और नीचे भी इस तरह से हम numbering देंगे इनको और फिर हम देखेंगे कि कहां पर क्या match हो रहा है तो दोस्तों यहां पर आप इस picture में देख सकते हैं कि कहां पर क्या हो रहा यह देखे यहां पर C है तो C का फिर यह D कहां पर जा के आ रहा है यहां पर आ रहा है और यह जो A है A का यहां पर B आ रहा है और यह 15 का फिर 16 यहां पर आ रहा है बाइस का 23 यहां पर आ रहा है तो इस तरह से आपको दोस्तो थोड़ा उसके अंदर देखना है एनलाइज करना कि कहां पे क्या मैच हो रहा है क्या हमारी सेटिंग बन रही है उस हिसाब से हमें कोशन को करना है तो दोस्तों आपको यहां पे थोड़ा सा मुश्किल लग रहा होगा लेकिन जब आप प्रैक्टिस करोगे बार बार प्रैक्टिस करोगे तो यह हमारे लिए बिल्कुल असान ह जाता है तो आप इनकी practice करके देखना आपके लिए बिलकुल असान हो जाएंगे यह दोस्तों इन सभी में एक एक plus किया हुआ है c के बाद में डी यहाँ पे आ गया o के बाद में हमारा p यहां पे आ गया, V के वाद में हमारा डवलू यहां पे आ गया, इस तरह से आप देख सकते कि पलस एक किया हुआ है सभी में, लेकिन उनकी जो position है वो इन्होंने change कर दी है थोड़ी सी, तो यह हमें देखना है कि कौन सी position पे कौन सा अक्सर आ रहा है, तो इस तरह से हमें यह करना है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह के question आ सकते हैं अब यह देखे दोस्तों यह हमारा अगला question है कि hospital को इस तरह से लिखते हैं तो biological को किस तरह से लिखेंगे तो इसके अंदर दोस्तों कुछ भी plus या minus नहीं हो रहा बस इसके अंदर क है कि जो इसके अंदर क्या हो रहा है दोस्तों जो अक्सर की जो पोजिशन है वो चेंज कर रहे हैं यहां पर आप देख सकते हैं कि कहां पर आ रहा है एच कहां पर आ रहा है ओ कहां पर लिख रहे है यह आई कहां पर लिख रहे है तो यह सारी कि सारी position आप यहां से देख सकते हैं दोस्तों वही बात में आपको बार-बार कहे रहाँ कि आप कोशिश करके देखे ट्राइ करके देखे जब बार-बार आप question करोगे तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा कि कौन सा question हमें किस तरह से करना है और दोस्तों अगर आपको हमारी वीड यूजिज को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तों हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तों आज हम mathematical reasoning के अंदर number series शुरू करने वाले हैं number series के question करने से पहले दोस्तों हमें इसके क कुछ basic pattern है वो हमें पता होना चाहिए कुछ basic tips है वो हमें पता होना चाहिए अगर वो हमें पता चल जाते हैं तो हम बहुत ही असानी से ये question कर शकते हैं और UGC net के अंदर बिल्कुल normal question आते हैं अगर हम थोड़ा सा ध्यान दे तो बिल्कुल असानी से सभी के सभी question क्या होगा आपने देखा होगा कि किसी के अंदर बढ़ते करम में होता है किसी के अंदर घटते करम में होता है और किसी के अंदर मिक्स मिक्स नंबर दीए हुए होते है तो हमें पता नहीं चलता तो हम एक एक स्टेप देखते हैं और उसमें देखते कि किस तरह के कोशन आ सकत हो और या फिर एक से डिवाइड होता हो उसे हम कहते हैं प्राइम नंबर कहते हैं जैसे कि यहां पर दिया हुआ है एक एक दो तीन पांच साथ यह देखना आप यह एक तो खुद से डिवाइड हो रहे हैं और दूसरा एक से डिवाइड हो रहे हैं तो अगला जो नंबर आए एक, तीन, पांट, साथ फिर का एगा दोस्तों 11 आएगा 11 ना कि 9 नहीं आएगा दोस्तों क्योंकि 9 जो है वो 3 से डिवाइड हो रहा है ठीक है यानि कि इस तरह का नमबर जो केवल और केवल खुद से और एक से डिवाइड होता उसे हम कहते हैं प्राइम नमबर कहते हैं और दूसरा एक्सम्पल यह देख सकते है जैसे 11, 13, 17, 19 यह केवल और केवल खुद से डिवाइड हो रहे और एक से और इसके अलावा किसी थर्ड नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे तो इस तरह की नंबर सीरीज हमें सेम होता है जैसे कि इसके अंदर हम देखते दोस्तों दो और पांच के अंदर तीन का डिवाइड है आगे फिर पांच और दस के अंदर पांच का है फिर दस और सतरा के अंदर दोस्तों साथ का है और फिर 17 और 26 के अंदर दोस्तो 9 का है तो आगे हमारा क्या हैगा दोस्तो यहाँ पर इसमें देखे दोस्तो इसमें कितने का डिफेरेंस है दो-दो का है ती देखे दोस्तो 3, 5, 7, 9 इन के अंदर कितने का डिफेरेंस है दो-दो का difference है तो जब हम 9 के अंदर 2 add करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तो 11 यहां पे हो जाएगा और यह जो 11 है दोस्तो यह 11 हमें 26 के अंदर add करना है और 26 के अंदर जब इसको add करेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा 37 इसका answer आ जाएगा तो इस तरह से भी इसके अंदर pattern होता है वो हमें समझने की जरूरत है और यह दोस्तो यहां पे minus के अंदर भी हो सकता है यानि कि शुरू के अंदर 26 फिर 17 फिर 10 इस तरह से भी यह pattern हो सकता है और आगे देखते हैं दोस्तो आगे हमारे पास square और cube square का मतलब क्या होता है दोस्तो किसी भी नंबर की पावर 2 और किसी भी नंबर की पावर जब थरी होते है तो उसे हम cube कहते है यह हमने छोटी कलासों में पढ़ा हुआ है अब देखे इसके अंदर जो सबसे पहला example है उसके अंदर देखते हैं कि इसमें दिया है एक चार नो सोला पच्चिस इसके अंदर आप देखना कि एक जो है वो एक की पावर एक हो गया फिर आगे है दो की पावर 2 तीन की पावर 2 फिर चार की पावर 2 अब इसमें देखे दोस्तों एक की पावर 1 हो गया दो की पावर 4 तीन की पावर 9, 4 की पावर 16, और 5 की पावर 25, 6 की पावर 36 हो गया, तो यहाँ पे जो यह दिया हुए, खाली यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे आएगा हमारा 7 की पावर 2, यानि कि 1779, यानि कि यहाँ पे हमने देखा 1, 2, 3, 4, 5 की पावर होती हुए जादी है, तो यहाँ पर क्या आएगा, साथ की पावर यहाँ पर आजाएगा, सत्व सत्व उन्हेंचासिस का अंसर आजाएगा, इस तरह से हम बिल्कुल इसानी से कॉश्चन कर शकते हैं, और आगे देखें दोस्तों, आगे जो हमारा एक्जामपल है, इसके अंदर देखो दोस्तों, इसके अंदर आप ध्याम से देखना, इसके अंदर क्या है, कि एक है, एक की पावर इन्होंने थरी देदी, फिर है टू की पावर थरी देदी, और फिर है थरी की पावर थरी देदी, अब यह सभी हम करके देखते हैं, दोस्तों, चियार की पावर थरी, अब देखें एक की 125 है, 5 की power 3, दोस्तों यह 125 हो जाएगा, और यहां पे आगे जो number आएगा, वो किया हैगा दोस्तो 6 की power 3 कितना होता तो हमें 216 इसका answer होता है तो यहां पे इसका 216 answer हैगा तो इस तरह से हमें देखना है, और एक चीज़ और दोस्तों यहाँ पे हमें कैसे पता चलेगा कि इसके अंदर पावर करनी है या पलस करना है क्या करना है सबसे पहले हमें यह देखना है दोस्तों यह जो number series हमें दी हुई है हमें यह देखना कि यह continuously बढ़ रही है या घट रही है क्या हो रहा है अब इन दोनों में आप देख लेना दोस्तों यह continuously बढ़ती विज़ारी है कोई भी number पिछले number से कम नहीं है ज़्यादा ही है जब यह देखिए यहाँ पे बढ़ता हो जारा है 1,4,9,16,25,36 और फिर 64 यहाँ पे इसका मतलब क्या है इसमें पलस हो रहा है या फिर मल्टिप्लाई हो रहा है या फिर इसका स्केर या क्यूब हो रहा है इन चार चीजों में से एक चीज होगी या तो पलस होगा इनके अंदर या फिर multiply गुना होगा किसी नमबर से या फिर इसका square होगा या फिर इसका cube होगा ये चीज हमें देखना है इसके अंदर और आगे देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह से है pattern अब देखे pattern in alternate number अब देखे इसके अंदर क्या होता है कि पीछे हमने जो देखा था जो pattern है वो next number से ही जुड़ता हुआ जा रहा है इस तरीके से लेकिन इसके अंदर क्या होता है दोस्तों pattern in alternate number यानि कि एक नंबर का तीसरे नंबर से जो रिष्टा हो सकता है अब देखे इसके अंदर हम देखने की कोशिस करते हैं ये देखे ध्यान से देखे इसके अंदर के आए कि जो हमारे number वो बढ़ नहीं रही ये देखे इसके अंदर यहां से 2 से 9 हो गया 9 से फिर 5 हो गया यानि कि पहले पलस हुआ फिर माइनस हुआ फिर माइनस हो गया फिर पलस हो गया फिर पलस हो गया और फिर माइनस हो गया यानि कि एक वर पलस हो रहा है एक वर माइनस हो रहा है पलस माइनस पलस माइनस इस तरीके से चल रहा है इस तरह की situation हो तो हमें क्या करना है दोस्तों हमें एक नमबर का थरी नमबर से relation देखना है क्या है अब देखिए इस के अंदर हम करके देखते हैं दो और पांच के अंदर डिफरेंस से देखे दोस्तों कितने का है तीन का है और फिर पांच और आठ के अंदर देखिए तीन का है और फिर आठ और ग्यारा के अंदर देखिए तीन का है ठीक है तो अब जो अगला जो नंबर आएगा दोस्तों यहाँ पे जो नंबर आएगा यह एक नमबर छोड़ देते तो यहाँ पर क्या नमबर आएगा वो आया 11 के अंदर 3 एड़ कर दीजी कितना आएगा 14 यानि कि 14 इसका नमबर आ जाएगा तो इस तरह से हम बिल्कुल असानी से question कर सकते हैं अब अगला pattern आता है दोस्तों हमारे गलत दिया हुआ होता है वो हमें पहचानना होता कि कौन सा नमबर इन्होंने गलत दिया है जैसे कि यहाँ पर इसमें example देखते हैं यहाँ पर आप देखो 3, 5, 11, 17, 21 अब यह देखे दोस्तों इसके अंदर क्या difference हो सकता है इसके अंदर देखो को 21 को हम छोड़ देते हैं तो और जितने वी नमबर है जैसे 3, 5, 11, 17 यह केवल और केवल अपने आप से divide हो रहे है और एक से divide हो रहे है जो मैंने prime number की बात की थी आप से सबसे पहले जो बात की थी तो इन दो number को छोड़ के और जितने वी number है वो हमारे prime number है और यह अब इसमें example देखते दोस्तों देखिए इस example में क्या दिया हुआ कि पहले 3, 6, 18 बहतर दिया है तो इसे थोड़ा सा हम समझने की कोशिस करते हैं देखिए 3 और 6 के अंदर क्या relation है तीन गुना में 2 यानि कि 6 आ गया फिर क्या है 6 का 18 आ रहा है तो इसका क्या एगा 6 तीया 18 आ गया फिर है दोस्तों हमरे पास 18 और यहां पर कतना है बहतर 18 चोकैँ बहतर यहां पर देखिए दोस्तू पहले 2 से गुना 3 से गुना 4 शे गुना जो पिछले वाला है उस पिछले वाला जो नमबर है उसको 2 से 3 से 4 से इस तरह से multiply होता हुआ आ रहा है तो अब हमारा यहां पे जो series आई वो क्या आईगी दोस्तों बहतर को हमें 5 से multiply करना है बहतर को 5 से multiply करने पे जो हमारा यहां पे answer आएगा वो यहां पे हमारा answer आजाएगा तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल असानी से आप question कर सकते हैं और आगे दोस्तों हमारे पास complex number series अब देखे complex number series जैसे नाम से पता चल रहा कि यह उल्जिव हुई थोड़ी सी series हो सकती है अब इसे समझने की हम कोशिश करते हैं अब देखें इसके अंदर क्या है यहाँ पर सबसे पहले इन दोनों में देखते हैं difference कितना है इन दोनों के अंदर difference है हमारा एक का फिर पांच और साथ के अंदर है दोस्तों दो का फिर साथ और दस के अंदर है तीन का फिर दस और चोधा के अंदर है दोस्तों चार का तो यहां से आप देख सकते हैं कि 1, 2, 3, 4 का difference आ रहा है तो अगला क्या difference होगा दोस्तों वो हमारा होगा 5 का यानि कि 14 के अंदर जब हम 5 add करेंगे तो यहां पर 19 आ जाए तो इसके जो next series होगी दोस्तों वो हमारी होगी 19 होगी और उसके बाद है दोस्तों हमारे पास using to or more basic arithmetic function अब देखे कई series ऐसी हो सकते हैं जिसके अंदर एक या एक से ज्यादा दो function वी उसके अंदर लग सकते हैं अब देखे इसे हम समझने की कोशिस करते हैं अब देखे इसका example देखे दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले देखे तीन और पांच के अंदर कितने का difference है दोस्तों यहाँ पे दो का difference है और फिर यहाँ पे देखे पांच और दस के अंदर कितने का है पांच का है फिर 10 और 2 के अंदर है दोस्तो 2 का ठीक है और फिर 12 और 24 के अंदर है दोस्तो 12 का तो यहाँ पे हमें कुछ अच्छा पैटरन दिखाई नहीं दे रहा कि क्या पैटरन बन रहा है लेकिन आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो इसमें एक पैटरन बनता हुआ नजर आ रहा है इन दोनों नमबर के अंदर कितने का है दो का डिफरेंस है फिर इन दोनों के अंदर कितने का है दोस्तों दो का डिफरेंस है तो आगे जो हमारी सीरीज आएगी उसके इंदर भी 2 का difference होगा तो अगली जो सीरीज होगी दोस्तों उसके इंदर क्या होगा 24 पलस में 2 यानि की 26 यहाँ पर अगर हम 26 लिख देते हैं जैसे यहाँ पर हमने 26 लिख दिया अब देखिए दोस्तो इन दोनों के अंदर दो का डिफरेंस हो गया इन दोनों के अंदर दो का डिफरेंस हो गया तो इस तरह से ही जो हमारी सीरीज है पूरी तरह से बन रही है दोस्तो एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता दू कि कई दोस्त यह सोच सकते हैं कि यह जो पैटरन यह तो बहुत असान असान पैटरन है तो UGC NET के अंदर जो पैटरन आते हैं दोस्तो वो असान पैटरन आते इसके अलावे अभी कई तरह के पैटरन हो सकते हैं मुझे पता है अन्य एक्जाम में आते हैं लेकिन हमें यहाँ पे बेसिक करने की ज़रूरत है दोस्तो आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब किजिए और घंटे का बटन जरूर दबाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को असानी से देख सके थैंक्य दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े हशाने से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी और आप सभी का सवागत है मारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम नमबर सीरीज के अंदर 2012 से लेके 2019 तक जो भी कोशन आये हैं उन सभी कोम करने वाले हैं और उसमें हम देखेंगे कि किस तरह की नमबर सीरीज पैटरन यूज हुआ है क्या ट्रिक यूज हुई है और किस तरह से हम बिल्कुल असानी से कोशन कर सकते हैं और इसमें इस वीडियो में आपको लेवल भी पता चल जाएगा कि यूजी सी नेट में किस लेवल तक के कोशन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी टैन यूनिट के स्टेडी नोट से देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्डियर कोशन पेपर देते हैं विद टोपिक वाइज कोशन जैसे कि आज तक रिसर्च के कोशन आचुके हैं वह हमने अलग कर एंटीचिंग के पहला कोशन करते हैं यह कोशन हमारा दिसमर 2015 के इंदर आया है जो हमने पैटरन किया था उसमें से देखते हैं इनमें से कौन सा पैटरन लगता है देखिए यहां पर इसने दिया है कि 2, 5, 10, 17, 26, 37 तो मैंने कल आपको कई पैटरन बताये थे तो सबसे पहले हम इसमें यह द देखना है कि यह बढ़ते करमे या चड़ते करमे हैं इंक्रीज हो रहा है डिक्रीज हो रहा है तो यहां पर आप देखेंगे कि सभी के सभी जो नमर वो बढ़ रहे हैं 2 से 5 और 5 से 10 10 से 17 अब सबसे पहले हम इसमें यह देखते है कि इन सभी में difference कितने का है यह देखिए 2 और पांच के अंदर डिफरेंस है दोस्तों तीन का फिर पांच और दस के अंदर दोस्तों पांच का फिर है साथ का और फिर है कितने का है नो का है और फिर कितने का साथ नो ग्यारा तो यहां पर जो अगला जो हमारे डीजिट आई यानि कि यहां पर क्या एगा तेरा ग्यारा के बाद क्या एगा तेरा आएगा और यह तेरा दोस्तों इसके अंदर हमें एड करना है थर्टी सेवन के अंदर हमें एड करना है जब थर्टी सेवन के अंदर ते अब हम अगला कोश्चन देखते हैं दोस्तों अगला कोश्चन हमारा जुलाई 2016 के अंदर आया था अब इसके अंदर देखिए इसके अंदर ये दिया है तीन, ग्यारा, तेज, उन्तालिस और 59 अब इनमें भी ये देखिए इनमें भी बढ़ते करम में है तो इसमें हम देखे कि किस तरह से ये सोल करें देखिए सबसे पहले हम इनके अंदर डिफरेंस देखने की कोशिस करते है कि कितना कितना डिफरेंस है अब तीन और ग्यारा के अंदर देखिए दोस्तों यहां पर आठ का डिफरेंस है और फिर ग्यारा और तेईस के अंदर बारा का और तेईस औ और 49 के अंदर经outez सोला का और 49 और 59 के अंदर है दोस्तों हमारा 20 का अंतर है तो यहां से आप देख सकते हैं कि जो अंतर आया है वो हमारा highway 12 वह वह बारे कशना को इनके अंदर और कितना-कितना का इःसे इनके इंदर चाहरण का डिपरेंज है और बारRE 16 20 तो यहां पे जो 20 के बाद आएगा वो क्या एगा दोस्तो हमारे पास 24 आएगा और यह 24 दोस्तो हमें इसके अंदर add करना है 59 के अंदर जब हम 59 के अंदर 24 को add करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तो 73 हमारा answer आएगा तो इस तरह से यह कोशन भी हमारा बिल्कुल असानी से हो जाएगा तो देख सकते हैं कि कितने असान कोशन आ रहे हैं और ऐसी बात नहीं है कि मुस्किल कोशन ना है मुस्किल कोशन भी आते हैं यूजी सी नेट के अंदर वो भी हम देखने की कोशिश करेंगे अब यह देखे जूम 2012 के अंदर कोशन पेपर आया था और इसके अंदर किस तरह से कोशन होगा इसके अंदर हम देखे तो इसमें भी जो ओर्डर है वो बढ़ते करम में हैं 2, 6, 12, 20, 30 इस तरह से इनोंने कोशन दिया हुआ है तो इसमें हम सबसे पहले इन में difference देखने की कोशिस करते हैं 2 और 6 के अंदर देखते हैं कितना है 2 और 6 के अंदर है दोस्तो 4 का difference है फिर 6 और 12 के अंदर है दोस्तो 6 का है फिर 12 और 20 के अंदर है दोस्तो 8 का है फिर 20 और 30 के अंदर है दोस्तो 10 का है फिर यहां पे है बारा का और फिर है यहां पे दोस्तो कितने का चोधा का तो यहां से देखे चार, छे, आठ, दस, बारा, चोधा तो अगला जो difference होगा दोस्तो वो कितना होगा सोला का difference होगा और सोला को जो हम 56 के अंदर add करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तो 72 इसका answer आएगा दोस्तो आप समझ रहे हैं आप एक बर देखी यह जो मैंने किया है सबसे पहले इन में difference देखे दो और छे के अंदर 4 का, 6 और 12 के अंदर 6 का है, 12 और 20 के अंदर 8 का है 30 और 42 के अंदर 12 का है, तो इस तरह से आप difference देख सकते हैं, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 का है, और तो इस तरह से जो 16 को हम 56 में add करेंगे तो हमारा आएगा 72, तो यहां पे जो 72 इसका answer है, C answer इसका दिया हूँ है, तो दोस्तो आप बिलकुल असानी से question कर सकते हैं, और आगे question देखते ह यह question कैसे आएगा, दोस्तो सबसे पहले हम इसमें difference देखने की कोशिस करते हैं, कितना difference है, जो हम basically करते हैं, देखिए, 0 और 6 के अंदर है, दोस्तो 6 का हमारे पास difference है, यहां पे हम लिख लेते हैं, 6 का, 6 और 24 के अंदर जो difference है, दोस्तो वो है, हमारा 18 का, 24 और 60 के अंदर है दोस्तो वो है हमारा 36 का, और फिर 60 और 120 के अंदर है, दोस्तो 60 का अंतर है, तो यहां से हमारा कुछ सही से pattern नहीं बन रहा हमें समझ में नहीं आ रहा, कि क्या आगे plus होना चाहिए, क्या minus होना चाहिए, यहां पी जो है, वो सही से pattern नहीं बन रहा, तो अब हम एक चीज थे कि हमें क्यू देखना है स्केर देखना है तो वो हम देखते कि क्या hai उस-कन नजदीक है या नहीं है अब देखुए इसके अंदर मैं आपको एक चीज बताओं देखिए जीरोका स्केर या क्यूब करें करोगे तो वो तो उतना ही रहेगा अब इसको मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ ताकि हम सभी को अच्छे से समझ में आजाए जीरो छे चोबीस साथ और फिर हमने लिख लिया एक सो बीस अब देखिए इसके अंदर हम जब क्यूब करते तो यह देखिए यह किसके क्यूब के एक्वल टू है दो का क्यूब करते तो आठ हाथ है दोस्तो दो की पावर थरी करते है जब आठ आठ आ गया और जब इसको यह किसकी पावर के एक्वल है दोस्तो आप सोचके देखिए यह जब हम च्यार का क्यूब करते तो च्यार चोके सॉला सॉला चोके चोंसट तो कहीं ना कहीं ये क्यूब के पास में जा रहा है तो उन में हम देखते कि क्या हो सकता है ये देखे हमने जीरो का क्यूब किया और इसमें से मालो जीरो ही हमने घटा दिया तो ये आगया हमारे पास जीरो फिर यहां पे 6 है, तो 6 का हम करेंगे, जैसे कि 2 का क्यूब किया, हमने 8 आ गया, 8 में से हमने कितना घटा दिया, दोस्तों, हमने घटा दिया 2, तो यह कितना आ गया, 6 आ गया, इसी तरीके से आगे है हमारे पास 24, 24 है तो 3 का हम क्यूब करेंगे, 3 का क्यूब कितना आगा दोस्तो 27 हा गया, 27 में से हमने कितना माइनस कर दिया, 3, तो यहां पर कितना आजाएगा, 24 हा जाएगा, ठीक है, इसी तरीके से 60 है, तो 60 का हम यहां पर कर लेते हैं, 4, 4 का क्यूब हमारे पास 64 होता है जिसको क्यूब नहीं पता है दोस्तों क्यूब का मतलब यह होता है जैसे च्यार का क्यूब च्यार गुना च्यार गुना च्यार यानि कि तीन बार गुना करना किसी भी चीज को तो 4 का क्यूब होता है दोस्तो 64, 64 में से हमने 4 माइनस किया, तो यहाँ पे आगया हमारे पास, 60 आगया हमारे पास, इसी तरीके से जो यह 120 है, 120 में दोस्तो हम क्या करेंगे, 5 का क्यूब करेंगे, 125, 125 में जब हम 5 माइनस करेंगे तो हमारे पास 120 हा जाएगा, तो अगली जो ह क्यूब और माइनस कितना करना है छे माइनस करना है तो छे का क्यूब कितना होता है दोस्तो वो होता है साइद हमारा 216 हाँ 216 होता है 216 के अंदर जब हम 6 माइनस करेंगे तो हमारा जो आमसल है दोस्तो वो क्या आएगा वो हमारा 210 आजाएगा तो दोस्तो इस तरह से थोड़ सा समझने की कोशिस करने है हाँ थोड़ा सा टाइम भी ज्यादा लग सकता है लेकिन जब आप प्रैक्टिस करोगे इस तरह के कोश्चन की तो आपको आने लग जाएंगे जल्दी जल्दी आप करने लग जाएंगे कोश्चन और अगर किसी दोस्त को यह कोश्चन समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज आप हमें वर्ट सपे मैसेज कर सकते हैं अब हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिस करेंगे और अगर यह क वर उसके निदर हमारे पास 40-120 है, फिर शाठ है, फिसी थे फिर 90 है, अब देखी ही इस्के इंदर मैंने बताये था आप को कि की सब से पहले हमें देखना कि सीक्वेंस है या उन् hyश्घ है है अब देखेता चालिस गुणा 3 कितना होता है 20 होता है यानी कि 4 यह लारा Ah 12 और फिर देखे च्छेटे 18 आठारा यानी कि 63 एक 180 हो गया तो नोथ देखीं यहां पर जो 120 है दोस्तों वो चालिस देखीं पर मैं दिखा देता हूँ, 40 गुना में 3 कर दिया हमने, फिर 60 गुना में 3 कर दिया हमने, अब देखे दोस्तों, 40 गुना में 3 कर दिया, हमने कितना आ गया, 120 आ गया, फिर 60 गुना में 3 कर दिया, 180 आ गया, तो फिर आगे क्या होगा दोस्तों, 90 गुना में 3 होगा हमारे पास, तो 9 या 27 यानि कि 270 हमारे पास आनसर आ जाएगा यहाँ पर आप देखो 40 को 3 से गुना किया है 60 को हमने 3 से गुना किया है और फिर 90 को हम 3 से गुना करेंगे तो इस तरीके से मैंने complex भी एक series बताई थी उसके अंदर वही उल्जा-पुल्जा हो सकता है तो इस तरह से इन question को कर सकते हैं थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है हर बार प्लस ही नहीं होगा उनके अंदर माइनस भी हो सकता है और प्लस भी हो सकता है और multiply भाग कुछ भी हो सकता है उनके अंदर हमें देखने की आवसकता है और उनके अंदर एक जो ट्रम है छोड़के दूसरी ट्रम से भी जून 2014 के अंदर कोशिण आया था इसके अंदर चार पांच आठ तेरा चोधा सत्रा बाइस दिया है अब देखिए इसके अंदर ये कहरा कि इन में से कौन सा आंकड़ा नहीं आता कौन सी जो सीरीज है वो गलत है इनके अंदर वो हमें बतानी है तो सबसे पहले हम क्या करेंग दोस्तों तीन का फिर है आठ और तेरा के अंदर दोस्तों पांच का और फिर है दोस्तों हमारे पास एक का फिर है तीन का और फिर है सतरा और बाइस के अंदर है दोस्तों हमारा पांच का तो यह हमने डिफरेंस देखा है दोस्तों आप कोपी में लिख लेना चाहिए कोशन copy में करके देखो कि जिदा अच्छे सी समंझ में आएगा अब देखे इनके अन्दर हमने 1, 3, 5, 1, 3, 5 ये series हमारी चल रही है तो आगे जो series होगे दोस्तों वो भी क्या होगी हमें 26 आगया अब 26 के अंदर हमें क्या एड करना पड़ेगा दोस्तो पांस एड करना पड़ेगा तो हमारे पास कितना illshr器 इक्तिश ओगा हॉगा। क्या होगा उसके बाद भी हमें वही सीरीज अपनानी है यानि कि देखे मैं बता रहा हूँ आपको 31 के बाद क्या करना है 31 जमा में एक करना है तो कितना अगया हमारे पास 32 जमा में हमें क्या करना है 3 करना है तो यह कितना अगया 35 जमा में ने कितना करना है? पांच करना है, तो कितना गया? 40 आगया, तो इनके अंदर यह देखिए लिखने दोस्तों, हमारे पास 31 भी आगया था 32 भी आगया था 35 भी आगया, लेकिन जो 33 है वो हमारे स्वादस नहीं आई, 33 जो नंबर वो नहीं आया जो हमने excepthi ग sleek तो इस तरह से बिलकुल असानी से आप कर सकते है वस थोड़ा सा ध्यान देने की आव सकता है अब हम अगला कोशन देखते हैं यह दिसंबर 2014 के अंदर आया था दोस्तों इसके अंदर इन्होंने कहा है कि अगला पद कौन सा होगा अब देखिए दो साथ अठाइस चोंसट और 126 दोस्तों यह तो बिलकुल आँखों के सामने ही है हमारा देखिए अब चलिए इसको मैं थोड़ा यहां पर लिख देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए यह लिख दिया मैंने 278 फिर है 63 फिर है 126 अब देखिए दोस्तों इसके अंदर क्या है इसके अंद है 28 है वो 27 के करीब है 7 है वो 8 के करीब है यहां से क्या कुछ आए समझ में आपको क्यूब चल रहा है दोस्तों क्यूब क्यूब की बात हो रही है यहां पर देखिए अगर हम यहां पर एक का क्यूब कर देते हैं और एक के क्यूब में एक ही एड़ कर दे तो हमारे पास 2 आ आजाएगा साथ हमारे पास आजाएगा इसी तरीके से अठाइस है अठाइस का क्या होगा दोस्तों तीन का क्यूब हम कर देते हैं तीन की पावर तीन कर देते हैं और प्रलस में एक कर देते हैं तो कितना आजाएगा हमारे पास है अठाइस आजाएगा क्यूंकि तीन का होता है 64 होता है 64 में से हमने 1-1 चीम होता हुआ जा रहा है तो हमें लाष्ट में देखना है कि लाष्ट में जो सीरीज जाय से हमारी 126 है 126 देखिए 126 किसका क्यूब होता है पांच के क्यूब में जब हम एक जोड़ते हैं तो हमारा 126 आता है पांच का क्यूब कितना होता है दोस्तो 125 होता है 125 जमा में एक कर दिया तो हमारे पास आ गया माइनस होगा, तो माइनस करने पर हमारे पास क्या आएगा, 6 का क्यूब होता है, 216, सोरी, एक पिनट, 6 का क्यूब होता है हमारे पास, 216 माइनस में एक तो कितना आजाएगा, 215, और 215 इसका option number, एक इसका answer दिया हुआ है, तो दोस्तों इस तरह से आप question कर सकते हैं, और चलि इन्होंने series दिये, 259, 1937, अब इसमें हम करने की कोशिस करते हैं, इसमें क्या हो सकता है, यह देखे, 259, 1937, देखे, कई question ऐसे होते हैं, जो देखते ही हमें, idea सा लगने लग जाता है, अब देखे, इन दोनों के अंदर कितना relation है, इन दोनों के अंदर क्या है, इन दोनों क च्यार जमा में, एक कितना हो गया, पांच हो गया, दियान से देखे दोस्तों, दो दुनी, च्यार जमा में, एक कितना हो गया, ठीक है, यह हो गया, अब नों कैसे हो सकता है, पांच दुनी, दस, दस में से, एक माइनस कर दिया, कितना हो गया, नों हो गया, ठीक है, फिर हम हमारे पास नो हो गया 9 डुनी 18 जमा में 11 19 हो गया तो यहां से बिल्कुल हमारे पाससर अज़र आ रहा है चले हम आपको थोड़ा करके दिखा देता हूं देखें 2 गुना में 2 जमा में 1 जमा फिर अब 5 गुना में 2 माइनस में 1 कितना हो गया? 9 फिर क्या है? 9 गुना में 2 पलस में 1 कितना हो गया हमारे पास? 19 हो गया यह करके देखें, 2 दुनी 4 और एक 5, 5 दुनी 10 10 में से एक गया? 9 9 दुनी 18 जवा में 1 19 हो गया, इसी तरीके से 37 कैसे आई गया? 19 गुना में 2 37 हो गया, तो अब देखिए अगला क्या आएगा? 37 गुना में 2 और पलस में 1 तो कितना आएगा? यह आप देखें यह हमारा आएगा 75 37 गुना में 2 होता है 74 पलस में 1, 75 इसका अंसर आजाया तो दोस्तों इस तरह से आप बिलकुल असानी से कॉश्म कर शकते हैं और आप करके देखना दोस्तों यह जितने भी कॉश्म करवा है मैंने आप सबीe कोपी में लिखना इनकी स्टेट मैंट और करके देखना और सॉलिशन मैंने आपको साथ की साथ दिये हुए हैं, आप चेक करना और फिर भी आपको किसी भी तरही कोई दिक्कत आती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं अगला कोश्चन है दोस्तों हमारे पास अगस्त 2016 का कोश्चन है इसके अंदर देखिए इन्होंने दिया 15132541 अब इसमें देखते हैं कि इसमें हमारा क्या हो सकता है अब देखिए एक पांच 1325 और फिर है 41 अब देखिए इन के अंदर सबसे पहले इन में देखते हैं एक और पांच के अंदर कितना डिफरेंस है दोस्तों च्यार का है पांच और तेरा के अंदर है दोस्तों आठ का है 13 और 25 के इंदर कितना है दोस्तो 12 का है 25 और 41 के इंदर है दोस्तो 16 का अंतर है तो अगला क्या आएगा दोस्तो यहाँ पे हमारा 20 आएगा 16 के बाद क्या आता है 20 20 को जब हम 41 के इंदर add करेंगे तो कितना आ जाए है हमारे पास 61 आजेगा और ये कोश्चन हमने पहले भी किया था दोस्तों तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल असानी से कोश्चन कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है बस थोड़ी सी प्रैक्टिस करने की आवश्चता है अब देखे दोस्तों ये हमारा जनवरी 2017 के अंदर कोश्चन आया था इसमें देखते हैं कि क्या होगा और ये कोश्चन भी दोस्तों हमने पहले किया है अभी किया है वह यह की बार वार रिपीट होते है कोश्चन पेपर में कोश्चन जो है यूजी सी नेट के अंदर बहुत कोश्चन रिपीट होते हैं लेकिन आप चो लोग है वो ध्यान नह है कैसे हमें देखिये इसके अंदर मैं बताओ आपको जैसे एक एक का तो चाए आप क्यूब कडालोक्त करंड़ वो तो एक ही रहे घड़ा अब डिके 뒤에 ऐसकान के दोशिखे Michів कि पावर दो दोनी चीर सताइस क्या हो सकते दोस्टों तीन की पावर तीन चार क्या हो सकता है दो की पावर दो और सोला क्या हो सकता है दोस्तों चार की पावर दो अब देखी थोड़ा जिन दोस्तों को मैथ थोड़ा कम आता वो थोड़ा ध्यान दीजिए यहां पर जैसे एक की पावर हमने तीन ही कर लिया एक की पावर तीन करेंगे तो एक ही दो की पावर हमने दो की दो दुनी चार तीन की पावर तीन की तीन तीन नो तीन सताइस फिर चार की पावर दो की चार सोके सोला तो यहां पे क्या आएगा दोस्तो यह जो डैस दिया हुआ है इस तरह का यहां पे इस पे क्या आएगा यहां पे हम क्या करेंगे पांच के इतना आएगा पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पंजू-पं जो साथ हैं Us apare फिर फैव पैंच घरफ 15 और फिर है 29 अब देखि Helge सब कर देखना की कोशिश करते हैं अब सबसे पहले हैं इनके इंदर कितना दिफेरेंस है इस के दोस्त में कर दोस्त पह नगे कि करेंगे धो तीन च्रा पांच तो अब देखिन के आंदर कितने का डीफेरेइंस है नीचे देखिए दोस्तों च्यारज का डिफेरेंस है 6 जमा में 4, 10, 10 जमा में 4, 14, 14 जमा में 4 कितना होगा दोस्तो 18 होगा और ये 18 जब हम 29 के अंदर add करेंगे तो हमारा कितना आएगा दोस्तो वो आएगा हमारे पास 47 आएगा तो दोस्तो आप देख सकते कि कितने असान question आ रहे हैं कितने असान question आ रहे हैं लेकिन फिर भी हम नहीं कर पाते तो थोड़ा आपको प्रैक्टिस करने की आवसकता है और यह देखिए जुलाई 2018 में कोशन आया है और अब हम अगला कोशन करने की कोशिश करते दोस्तो अब अगला कोशन आता है दोस्तो हमारे पास दिसंबर 2018 का कोशन अब देखिए इसके बस difficult हो सकता थोड़ा सा ध्यान देने की आव सकता है चलो हम आपको हिंट बता देता हूं इसका हिंट क्या होगा देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है पांच और 19 के अंदर फिर 19 और 49 के अंदर इन सभी के अंदर आप difference देखना ठीक है सभी के अंदर difference देखना हम माल ल differents आप देखना ठीक है इस तरीकर से 66 आजायि या 44 जो भी differents आये फिर यहांते जो darms, sir जो भी difference आई वको यहांते जो सीरीज जाए उसके अंदर एड करना है और यह जो सीरीज आए दोस्तों इसके अंदर वो फिर 295 के अंदर एड करना है ठीक है आप मेरी बात समझे मैं क्या कह रहा हूं चलो मैं एक बार फिर से समझा देता हूं ताकि आपको प्रोग्लम ना हो सबसे पहले इनके अंदर डिफरेंस द ठीक है और वो जो डिफरेंस आए वो कोमन डिफरेंस कितना है वो डिजिट फिर उसके अंदर एड करना ठीक है इस तरीके से आप करके देखना यह आज है बिलकुल असान है अगर फिर भी किसी भी दोस्त को यह कोशन नहीं आता है तो आप हमें वर्टसप पे कॉंटेक्ट करना हम आपको आंसर देने की पूरी-पूरी कोशिस करें और वैसे इसका आंसर यहां पर दिया हुआ है दोस्तों यहां पर देखिए भी इसका आंसर है 409 इसका अंसर आएगा लेकिन आप अपने आप करके देखना कि क्या इसका अंसर 409 इसका या नहीं आता है ठीक है और आगे दोस्तों आगे हमारे पास दिसंबर 2018 का ही कोशन पेपर है ये तो इसके अंदर देखे ये भी असान है ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है देखे इसके अंदर क्या है 0049 36 और 100 अब देखे दोस्तों यह तो बिलकुल असान है दोस्तों बिलकुल असान है यह तो साफ साफ सब्दों में दिख रहा है देखें तो 9 किसिके पावर होते हैं दोस्तों है जीरो की पावर दो कर दो यहां पर एक की पावर अब देखे जीरो एक तीन छे दस यहां पर सभी की पावर हो रही है तीन की पावर दो तीन त्या नो छे की पावर छेको छेको छती सो की दस की पावर दस की power 2 so हो गया अब यहां पे देख़ें दोस्तों यहां पर एक का difference यहां पर दो का यहां पर तीन का यहां पर चयार का तो आगे क्याएगा दस में जब हम पांच add करेंगे तो 15 आजएगा और 15 की power 2 के त Exodus तो वह हमारे लेना, तो आप ये सबी के सभी कोशन आप एक वर दोफ़ारा करके देखिए, यह सवाल है, कोपी में लिखे, कोपी में कर करके देखिए, और कोई सवाल नहीं आता, तो आंसर ना हमने यहाँ पर एक्सप्लेनेशन के साथ समझाया हुआ है, आप दोबारा वीडियो देखिए, आपको समझ में आजएगा तो दोस्तो आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे और घंटी का वटन जरूर दवाईए ताकि आप हमारे आने वाली वीडियो जो साली से देखिए थैंक्यू दोस्तो इसके साथ दोस्तो हम आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मौक टेस्ट देते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा पेड़ कोर्श जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वाटसप नमर पर कॉंटेक्ट कीजिए और इसमें से दोस्तो लगबग हर बार कोशन आने की संभावना रहती है और काफी कोशन आज तक यूजी सी नेट पेपर फरस्ट में आये हैं तो यह टोपिक करना हमाले बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान चलिए दोस्तो अब हम कोशन करने की कोशिश करते हैं और कोशन करने से पहले हमें कुछ ट्रिक्स के बारे में पता होना चाहिए बेसिक बाते पता होना चाहिए देखे जब हम डायरेक्शन और डिस्टेंस के कोशन करते हैं तो सबसे पहले हमें डायरेक्शन के बारे में पता होना चाहिए कि इस्ट वेस्ट नौर्थ साउथ कौनची है कई दोस्त इसमें भी कन्फ्यूज हो जाते हैं तो सबसे पहले हम इसके बारे में देख लेते हैं देखे इस्ट होते हैं जो पूरू की दिशा होते हैं उसे हम कहते हैं इस्ट वेस्ट जो होते हैं वो जो पस्चम की दिशा होते हैं जहां पर सुर्ज छिपता है वो कहते हैं और जो उत्तर की दिशा होते हैं उसे हम नौर्थ कहते हैं और दक्सन की जो होते हैं उसे हम साउथ कहते हैं तो इस तरीके से सबसे पहले बेसिक चीज़ हमें पता होना चाहिए और इसके अंदर एक चीज़ आप ध्यान में रखना दोस्तों कि थोड़ी सी बेसिक चीज़ समझने वाली है वैसे तो हर कोई अपने हिसाब से कोशिन करता है कि जब भी आप कोशिन करो तो इस तरह से आप बनाने की कोशिस करना अपनी फिगर इस्ट वैस्ट नॉर्थ साउथ इस तरीके से ठीक है यानि कि आपका जो चेहरा है वो इसकी तरफ होना चाहिए नॉर्थ की तरफ होना यहाँ पे है और यह इस तरीके से यहाँ पे खड़ा हुआ है यहाँ पे यानि कि इसका जो राइट हैंड है वो इस्ट की तरफ है और जो इसका लेफ्ट हैंड है वो वेस्ट की तरफ है और इसका जो चहरा है वो नौर्थ की तरफ है इस तरीके से आपको यह बनानी है ठीक ह और आगे हम देखते हैं कि इसके अलावा भी जो डर्यक्षन होती है वो क्या होती है अब एक चीज और उता अब कुछ डर्यक्षन और नियुक्त आपको पता होना चाहिए दोस्तों क्योंकि इनका भी हमारे कोशन पेपर में यूज हो शकता है और हमें दाएं और बाएं किस तरीके से मुड़ना है कोशन के अंदर आएगा वो भी हम देखेंगे सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि इस्ट वेस्ट नोर्थ साउथ कुन सी है और हमें किस तरह मुग करके खड़ा होना है ताकि हम अच्छे से कोशन कर सके और इसके अंदर और चीज़े देखते हैं जैसे हम ये भी आप फिगर देख सकते हैं इसमें भी आपको अच्छे से समझ में आजाएगी सारी के सारी direction और और इसके अंदर देखते जैसे की देखी इसके अंदर क्या होता है अपने आपको हमेशा उत्र की तरफ करके देखी ये चीज मैंने आपको बता दी थी और जिस तरीके से देखे इसके अंदर क्या कहा जाएगा हमें कोशन के अंदर ये कहा जाएगा कि हमें दाए मुडना है बाए मुडना है जब वो दाए मुडने की बात करे तो हमें दोस्तों जो कलोक हमारी चलती घड़ी जिस तरीके से चलते उस तरह से हमें मुडना है जब दाए कहें तो वो यह सारी की सारी चीज़े जब हम कोश्चन करेंगे तो उसमें आपको अच्छे से लगु होता है यह जो फ्रमूला है दोस्तों यह हम पाइंध्य क nerve डिया जाता है जैसी कि इसके इνदर हमें एक सिच्वेशन बन जाते है और वह मनें पाइथा में ट्राइइंगल करेंवाचि बन जाता है तो उसके इंदर हमें यह पता करने होता कि कि यहाँ यानि कि डाइगनल जो होता है हमारा ये जो होता है ये एक्वल टू किसके होता है लंब प्लस हद अधार लंब मिन्स जो ये हाइट है इसका स्केर प्लस में अधार यानि कि बेस है इसका तो इस बेस पे हम कोश्चन निकालते हैं और यहां पर आप अगर इंगलिस में देखन खैना यहां पर डैख सकते हैं देखिए जेसे पाइथा गोस्प्रेम में होता है इसका formula क्या होता है एसके plus 20 के एज़ते हो गया और भी यह हो गया इसका ATA से ट्राइगनल है करन जो है उसके स्केर के एक लटू होता है और हमें जैसे इसके अंदर A निकालना है मान के चलिए हमें ये निकालना है तो ये किसके इक्वल्टू होगा यहां पर ये जो B है दोस्तों यहां के माइनस हो जाएगा B कसकेर यहां पर माइनस हो जाएगा और हमें सिंगल A निकालना है तो इसका under root होगा इसका जो scale root है वो हमें तोटना पढ़ेगा तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं और इसी तरीके से B निकाल सकते हैं और ये ज़्यादा अच्छे से आपको जब हम question करने वाले हैं अभी उसमें आपको अच्छे से समझ में आजाएगा देखे और इसके अंदर यही सारी चीजे यह मैं आपको अभी बताने वाला हूँ क्या है यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं वैसे हिंदी में पढ़ना चाहे तो अब हम कोश्चन करके देखते हैं दोस्तों कोश्चन से आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा अब देखे इसने कहा है कि संध्या अपने घर से सुरू होकर पुरू दिसा में चार किलोमेटर जाती है एक मिनिट दोस्तों यहाँ पे इसका जो साइज है हम वो छोटा कर लेते हैं देखिए इसमें कहा है कि संध्या जो है वो अपने घर से शुरू होकर पूरो दिसा में 4 किलोमेटर जाती है अब सबसे पहले हमें क्या करना है दोस्तों सबसे पहले हमें जो इस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ जो है वो डायरेक्शन हमें डिफाइन करनी है तो हम कर लें तेजे से, यह हमने कर लिया East, यह कर लिया West, और यह कर लिया North, यह कर लिया हमने South, जिस तरह इसे मैंने आपको बताया था, अब देखे संध्या अपने घर से पूरू की और चलती है, 4 किलोमेटर, अब देखे, यह इस तरफ जाएगी, ठीक है, तो इस तरफ जा हैंगे, और हमारा जो दाया और बाया है, वो हाथ देखेंगे, कहां होगा, देखे, हमारा चेहरा इस तरफ है, हम इस तरफ देखते वे जा रहें, इस तरफ देखते वे जा रहें, तो हमारा दाया और बाया हाथ कहा होगा, दोस्तों, वो बताये, हमारा जो दाया हाथ होग वो इस तरफ होगा और बाया हाथ होगा वो हमारा इस तरफ होगा यानि कि राइट हैंड यहां पे होगा और लेफ्ट हैंड हमारा यहां पे होगा तो यह चीज हमें ध्यान में रखना जरूरी है यानि कि यह थोड़ा समझना जरूरी है जिस तरफ हम देखके चल रहे हैं उस इसने कहा है कि इसने कहा है कि संध्य अपने घर से सुरू होकर पूरू दिशा में च्यार किलोमेटर जाते हैं तो हम माल लेते हैं यहां तक च्यार किलोमेटर हो गया यह हो गया च्यार किलोमेटर तक यहां तक वो जाती है फिर वह दाई और मुड जाती है अब देखे अब य तो हमारा जो दाया जो होगा दोस्तों वो इस तरफ होगा तो यहां पे हम कितना किलोमेटर मुड़ते हैं तीन किलोमेटर मुड़ते हैं यहां पे हम तीन किलोमेटर चल लिए यहां पे हमें तीन किलोमेटर चले अब हमें बताना है उसके घर तक पहुंचने के लिए सबसे कम दूरी कौन शी होगे सबसे कम दूरी तो दोस्तों यह यहां से लेकर यहां तक हमारी यह दूरी होगी तो यह दूरी हमें निकालने और यहां पे हमारा क्या लगेगा दोस्तों यहां पे हमारा पाइथा गोर्स प्रेमे का जो फॉर्मूला था वो लगेगा और उसके निसार क हमारा यह दोस्तों डाइगनल यह हमें निकालना है अब देखते हैं कि यह कोशन किस तरह से निकलेगा चलिए मैं इवेज कर देता हूं ताकि अच्छे से समझ में आजए अब देखिए यह कोशन कैसे निकलेगा यह कोशन निकलेगा हमारा हम चार का स्केर कर देते हैं तीन का स्केर कर देते हैं और यहाँ पर सी का स्केर यानि कि जो ये डिस्टेंस हमें निकालने यह आजाएगी अब इन दोनों का स्केर करते हैं चार चोके 16, 13, 9 यह आजाएगा सी का स्केर 16 और 9 कितना होगा दोस्तों यह होगा हमारे पास 25 अब कहां पर लिखे हम हम यहां पर लिख देते हैं 25 इक्वल टू सी का स्केर हमारे पास यह आ गया अब यहां से हमारे पास सी स्केर क्या आया दोस्तों सी स्केर जो आया है हमारे पास 25 आया है और अगर हमें only C निकालना है तो C निकालने के लिए क्या होगा दोस्तो 25 जो है इसका under root होगा under root करने पर C क्या जाए या 5 आ जाए दोस्तो तो संध्या जहां पर अभी वो खड़ी है और उसके घर की जो दूर यह वो क्या होगी दोस्तो पांच किलोमेटर हो जाएगी तो इस तरह से ये कोशन आप बिल्कुल असानी से कर सकते हैं और अगर आपको किसी भी तरह की कोई कन्फूजन है कोई बात समझ में नहीं आई है तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट वॉक्स के जरीए या आप हमें वर्ट्सप पे मैसेज कर सकते हैं वर्ट्सप नंबर मैं आपको यहाँ पे स्क्रिन पे दे दूँआ और अब हम देखते दोस्तों अब हम अगला कोशन करके देखते हैं जिससे आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आज यह है अब यह देखिए इसने कहा है कि मोहन ने अपने घर से सुरुआत के और पुरूव दिशा में चलना सुरू किया अब इसके अंदर भी बते करते हैं हम इसके अंदर इस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ लिख लेते हैं पांच किलो मिटर के दूरी तै करने के बाद है अब उसने हमान लेते ही यहां तक उसने पांच किलो मिटर दूरी तै कर ली वह दाई और मुडर अब दाईλέ मुडर मतलब इस तरफ मुड़ा ये हमें देखना है दाई कौन सा भाई कौन सा ये मैंने आपको अलरेडी बताया है दाई और मुड़ा और वो तीन किलोमेटर चला अब दाई और मुड़ा और तीन किलोमेटर चला और पहले कितना चला था पांच किलोमेटर अब आगे देखते है वह फिर दाई और मुड़ा अब देखी यहां पे हमें ध्यान में रखने वाली है कि अब इसका चहरा किस तरफ है इस तरफ चहरा है इसका वह फिर दाई और मुड़ा अब देखी यहां पे उसका दाई अबाया कौन सा होगा यानि कि राइट और लेफ्ट कौन सा होगा यहाँ पे इसका दाया यानि कि जो राइट है वो ये साइड होगी दोस्तो इस तरफ की जो साइड है वो होगी इसकी राइट साइड फिर क्या है कि ये पांच किलोमेटर चला यानि कि इस तरफ मुड के ये पांच किलोमेटर दोबारा फिर चला अब देखिए इसके बाद उसने दाहिनी और दोबारा फिर दाया कह रहा है दोस्तो तो दाया अब कौन सा होगा अब देखिए अब इसका चहरा इस तरफ है यानि कि ये इस तरह से चल रहा है अब इसका दाया कून सा होगा दो तो अब इसका दाया इस तरफ होगा और मैंने अब को पहले भी बताए था कि दाया वाया जो right जो होता है दाया जो होता है उसको clock wage जानी कि जिस तरह से हमारी घड़ी चलती है उस side में हम मुड़ेंगे ठीक है तो यहां पे यह दाईं तरफ मुड़ा और 60 डिगरी सुरी 30 डिगरी यानि कि 30 डिगरी यह माल लेते इस तरीके से यह 30 डिगरी मुड़ा और 6 किलोमेटर की दूरी तैकी अब यह माल लेते यह 6 किलोमेटर चला यहां पे इस तरीके से 30 डिगरी मुड़ के यह कितना च दिशा में है और वह अपने घर से कितनी दूरी पे है अब देखिए यहां पे हमें क्या मिल गया एक चीज देखिए यह हमें क्या मिल गया कि इस पे हमारा पाइथा गोर स्प्रे में फॉर्मला लागू होगा अब इसमें हम देखते हैं हमारे पास क्या क्या है अब देखे यह जो डिस्टेंस है यह इन्हों ने बता दी छे किलोमेटर है और यह जो डिस्टेंस है दोस्तों यह जो डिस्टेंस है यह यह हमारे तीन किलो आफ बन गया यहां पर यह 6 किलोमिट्र आ गया और यह हमारा 3 किलोमिट्र क्योंकि यह देखे यह जो-3 किलोमिट्र है यह एक्वल टू इसके होगा यह उर तीन आ गया अब हम्ल proceso distance निकालनी दोस्तो वह distance हमें यह distance हमें निकालनी है और यह distance कैसे निकलेगी ये उसी तरीके से निकलेगी जो मैंने पाइथागोर्ष प्रे में बताया था इसमें ये करना है दोस्तो हमारा ये उन्चाई है हाइट है और ये हमारा अधार है ठीक है तो ये यानि के हमारा बेस है तो इस बेस पे जो हमारा पाइथागोर्ष प्रे में आ जाएगा और जो जो दोस्त इस कान से निकाले वो कमेंट वोक्स के अंदर जुरूर बताना हमें और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे तो इसे लाइक किजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके हैं थैंकि दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमारा पेड़ कोर्स भी जोईन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टड़ी नोट से देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्डियर कोशन पेपर देते हैं सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो पर ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर देहे दोस्तों जैसे आप ये देख सकते कि ये जनवरी 2017 के अंदर कोशन आया है और आगे जैसे जुलाई 2016 में जून 2015 में तो इस तरह से ये कोशन काफी आये हैं दोस्तों ये देख सकते आप दिसंबर 2012 तक कोशन आये हैं तो चलिए हम एक एक कोशन करके देखते हैं कि किस तरह से आप बिल्कुल असानी से कोशन कर सकते हैं देखिए यहां पे इन्होंने दिया है कि A का कूट C है यानि कि A को C लिखा जाता है M को I लिखा जाता है N को P लिखा जाता है तो इस तरीके से सभी सब्दों को दूसरे स replace किया जाता है तो company है companies को हम किस तरह से लिखेंगे देखिए दोस्तों इसमें काफी दोस्त क्या करेंगे कि एक एक चीज लिखेंगे कि जैसे एक को क्या लिखते सी लिखते यहां पर M को कहते आई कहते इस तरीके से सारे के सारे सब्द लिखेंगे लेकिन दोस्तों हमें ऐसे नहीं करना हमें जल्द से जल्दी किस तरह से करना है वो हमें आना चाहिए देखे हमारा जो तरीका है वो उस तरीके से आप देखने की कोशिश करिए और जिससे आपका बहुत ही इसानी से कोश्चन हो जाएगा और जल्दी हो जाएगा देखे हम क्या करेंगे कि हम लास्ट के अंदर इसमें तीन चीज ले लेंगे जैसे I, E, S, यह तीन चीज ले ले लेते हैं और इनी से हमारा question निकल जाएगा पूरा company जो है, company's का जो code है वो लिखने के जरूरत नहीं है, last के अंदर देखिए I, E, S, यह ले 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 लेते हैं, I, E, S अब देखिए, I को हम इसके अन्दर किस के दिवार लिखते हैं, I का ए, यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं, फिर है, E, E को हम किस से लिखते हैं, E का है, M, E का क्या है दोस्तो, M है, और उसके बाद में S, S को किस से डिनोट किया जाता है S का है O S को किस से रिपलेस किया जाता है O तो अब हमें लास्ट में जो IES है इसकी जगय AMO कौन से Option में है वो हमें देखना दोस्तो यहां से देखिए Option नमबर 4 AMO यहां पे केवल और केवल Option नमबर 4 में दिया है एक में दो में तीन में नहीं है तो यहां से आप बिलकुल असानी से देख सकते कि इसका जो आनसर है वो Option नमबर 4 आएगा और इसमें आपको पूरी की पूरी जो डिजिट है यानि की पूरा जो नाम लिखाओ उसका डिकोडिंग करने की जरूरत नहीं है आप लाश्ट के तीन अकसर कीजिए वहीं से हमारा आनसर निकल जाया तो इस तरह से दोस्तों आप बिलकुल असानी से दस सैकंड के अंदर या आनसर निकाल सकते हैं और आगे हम और कोशन देखते हैं उनमें हम आपको बताएंगे कि तरह से आप बिलकुल नसानी से कॉशन कर सकते हैं अब देखिए »आगे इनों ने कहा है कि सेलेक्षन जो सब्द है सेलेक्षन को ये लिखा जाता है Q.C.J.C.A. यानि कि ये इनोंने सब्द दिये हैं ये लिखा जाता तो Americans को किस तरे से लिखा जाएगा तो इसके अंदर भी दोस्तो हम क्या करेंगे कि लाश्ट के चार अकसर लेंगे लेकिन नॉर्मली दोस्त क्या करते ही वो सुरु आश्छ सुरू करते यानि कि खुरू के झो एक्सन है और यह जो है इन दोनों के अंदर क्या रिलेशन है वो रिलेशन हमें पता होना चाहिए ठीक है तो इसमें हम देखते हैं कि क्या रिलेशन हो सकता है सबसे पहले हम जैसे लास्ट में ही लेते है टी आई ओन ये ले लेते हैं और नीचे ये ले लेते हैं ठीक है एन को L लिखा जाता है, O को M लिखा जाता है, अब देखिए, इन दोनों के अंदर relation देखते हैं, अब देखिए, M जो N है, N है हमारा 14 पे आता है दोस्तों, और L है वो आता है हमारा 12 पे आता है, फिर O है, O आता है हमारा 15 पे आता है, और M जो है, M कितने पे आता है दोस्तों, हमार नो के उपर आता है और जी है हमारा साथ के उपर आता है अब देखिए दोस्तों इन के अंदर आप एक सीज देखिए ये चोधा है ये बारा है ये पंदरा है ये तेरा है तो ये दो दो कम होते हुए जारे ऊपर की जो डीजिट है दोस्तों उन में से दो नमबर कम करके नीच वाला लिखा गया है यहां से आप बिलकुल असानी से देख सकते हैं ठीक है और जैसे यह है T है T हमारा कितने पर उता है दोस्तों T20 यानि कि मैंने बताया था 20 पर होता है T और नीचे है RR कितने है 18 पर यानि कि 2 नमबर कम कर दी ना तो यहां से हमें पता से लिगा कि 2-2 कम हो S, अब देखें, जो S है, S कितने पर होता है, दोस्तो, S होता है, हमारा 19 के उपर होता है, सबसे पहले यहां पर लिखिलीजिए, 19 हो गया, और जो N है, N होता है, हमारा 14 के उपर होता है, A जो है, A होता है, हमारा 1, और C जो होता है, वो होता है, हमारा 3, अब इन में से 2-2 कम कर बारा आएगा बारा पर क्या अक्सर आता है हमारा एल आता है यह मैंने आपको बताया था और उसके बाद आता है दोस्तों जैसे हमारे पास ए ए में से हम दो कम करेंगे तो एक तो ए कम हो गया और एक जैड कम हो गया तो क्या आएगा दो कम करने पर हमारे यहां पर आएगा फ option number A हमारा A Y L Q यहां पर आ रहा है इसके अंदर लास्ट के अंदर आ रहा है तो दोस्तों केवल और केवल हम यह चार यूनिट निकाल के चार जो अक्सर है इनको डी कोड करके हमारा पूरा का पूरा कोशन कर सकते हैं हमें पूरी की पूरी यह A M E R I यह पूरी की पूरी जो अ असानी से बिलकुल असानी से कोशन कर सकते हैं ठीक है तो चलिए अब हम अगला कोशन देखते हैं और हर कोशन दोस्तों इसी तरह से करना है हमें बिलकुल असान है और जो लोग सोचते हैं कि विजनिंग हो काफी डिफिकल्ट होती हमारे समझ मनी आती तो दोस्तों यह हमार अंदर एक गल्द फैमी में भर जाती है तो उसको आज तोड़िए अब देखिए अब आया है हमारा ये अगला कोशन इसके अंदर मतूरा को इस तरीके से लिखा जाता है तो होटल को किस तरह से लिखा जाएगा तो सबसे पहले हम वही काम करेंगे दोस्तों इन दोनों के अं के अंदर देखिए जैसे एक मिनट देखिए ए है ए हमारा होता है एक पर होता है ठीक है और जो एक्स है एक्स कितने पर होता है दोस्तों मैंने आपको बताया था एक्स वाई जेड यानि कि जो जेड होता है चबिस पर होता है वाई होता है एक्स वाई जेड यानि कि चोब पर होता है तो इस तरह से कर शकते यू जो होता है हमारा वो 21 पर होता है 21 और जो और उसके बाद है और होता है हमारा 18 पर होता है तो अब इन सभी में देखें दोस्तों कितने कितने का डिफरेंस है अब इनके अंदर देखते हैं कितने का डिफरेंस है जैसे ए हमने देखा था A है हमारा 1 मैं थोड़ा सा इसको erase कर लेता हूँ A है हमारा 1 पे और जो X है वो 24 पे तो इन दोनों के अंदर कितने का difference है दोस्तों इन दोनों के अंदर हमारा 3 का difference है ठीक है यहाँ पे हम लिखे लेते हैं यह हमारा 3 का difference है फिर 18 और 15 के अंदर यह देखे इन दोनों के अंदर कितने का 3 का difference है और फिर यह देखे 21 और 18 के अंदर भी हमारा 3 का difference है यानि कि 3 तीन difference है और यह जो 3 है दोस्तों उपर से minus हो रहा है नीचे की तरफ उपर जो है उन में से 3 जो 3 नमबर वो कम करके नीचे digit लिखी गई यहां से आप बिलकुल असानी से देख सकते हैं यानि कि जैसे यहां पर 18 था आर था 18 में से 3 गई 15 15 का आगया हमारे पास ओ आगया तो इसी तरीके से हमारा जो होटल है उसके अंदर करना है ठीक है तो अब होटल में करके देखते हैं और होटल में भी हम क्या करेंगे लास्ट की तीन डिजिट लेंगे अब देखिए होटल की तीन डिजिट ले ली E L S अब E L S में तीन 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 कम करते हैं अब देखिए S जो है S हमारा कितने पर होता है दोस्तों S होता है हमारा 19 पे होता है S होता है हमारा 19 पे होता है 19 पे हम जब 3 कम करेंगे तो हमारे पास आईगा 16 तो 16 पे क्या होता है हमारे पास P होता है फिर आगया L, L कितने पे होता है L होता है हमारा 12, 12 में से जब हम 3 कम करेंगे तो 9 हूँ और नो क्या होता है दोस्तों नो होता है हमारे पास आई अब बात आती ही होता है हमारा पांस नंबर पर पांस में से जब हम total के digit को decoder नहीं किया है हमने हमने के वर लास्ट के तीन जकसरा उनको decode किया है वहीं से हमारा अंसर आ गया है तो इस तरह से दोस्तों बिलकुल असाने से और बहुत कौशिंट कर शकते हैं अब रहीं फिर निदेख तो यह दैखे दोस्तों यह पूरा सुरू से नहीं करेंगे, लास्ट के अंजर तीन डिजिट लेके देखते हैं अब देखें, लास्ट के अंजर हमने यह तीन डिजिट ले ली, E, R, S ले लिया, अब देखिए जो S है, S है हमारा 19 पर है दोस्तो, यह मैं लिखे ले पांगा आता है ठीक है अब नीचे देखते दोस्तों यहाँ पे, अब देखी है नगी उपर जो डिजिट है उसमें से 1 माइनस करके नीचे डिजिट लिखी गई है तो यहां से बिलकुल उसानी से पता से लिए तो हमें इसमें भी क्या करना है दोस्तों उपर जो डीजिट है उन में से एक एक माइनस करके नीचे लिखना है सबसे पहले दोस्तों इसके अंदर आपको एक बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट बात याद रखने वाली यह है कि हमें सभी अकसर पता होना चाहिए कि K कितने पे, N कितने पे, O कितने पे, D कितने पे, G कितने पे आता है A, B, C, D के अंदर तो इस पे मैंने एक special वीडियो बनाई है उसके अंदर आप केवल और केवल 5 सेकेंड के अंदर बता सकते हैं W कितने पे, O कितने पे हैं तो आप वो वीडियो देख सकते हैं, उसके अंदर आप बहुत ही असानी से सीख सकते हैं, अलफावेटिकल रिजनिंग, अब देखिए, अब बात करते हैं, इसी कोश्चन में जैसे लास्ट के तीन अक्सर लेते हैं, और उपर हमने देखा कि एक एक माइनिस होता हुआ आ रहा था उपर से, तो ए, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए, ए कितने पर ए होता है दोस्तों हमारा पांस नमबर पे, फिर जी, जी होता है हमारा साथ नमबर पे, फिर डी, डी होता है हमारा च्यार नमबर पे, अब एक एक कम करते हैं पांच में से एक कम किया चार चार पे होता है हमारे पास दोस्तो डी अब देखे जी जी है साथ साथ में से हमने एक कम किया तो छे छे पे क्या होता है दोस्तो हमारे पास वो होता है एफ होता है छे पे होता है हमारे पास एफ फिर है डी डी है चार चार फ्रारमेंसे से जब हम एक कम करेंगे तीन तीन होता हैं दोस्तो सी फडी अगोगी के अंदर तो यह सो बीज का अंसर वो बिल्कुल राइट आंसर इसका हो झाएगा तो दोस्तो यह चाहिए बिल्कुल आसानी से कोई difficult नहीं है बिल्कुल असानी से बहुत यह जल जल कोशन कर शकते हैं और इसके बाद भी कई कोशन है देहें देखेजी 2020 14 के अंदर कोशन आया है यह कोशन आप चाहिए तो दोस्तों यहां से नोट कर शकते हैं आप कर लिजिए और आप करके देखना दोस्तों इन सब्भी कोशन के आंसर निकाल के देखना आंसर वैसे साथ की साथ दी वे आपकी प्रैक्टिस होना बहुत ज्यादा जरूरी है और उसके बाद जैसे दोस्तों ये है सेप्टमबर 2013 का है और इसका कोशन आप सभी बताना दोस्तों क्या इसका आंसर आएगा बहुत ही असान है निये कोशन है मैं देखना चाहता हूं कि आप कितना कुछ क्या सीख रहे हैं सब्तमबर 2013 का इसका अंसर A आएगा B आएगा C आएगा D आएगा ये सभी के सभी दोस्त अपने कमेंट वोक्स के अंदर लिखना और मुझे बताना कि क्या इसका राइट आएगा जिससे हमें पता चलेगा कि आप कितना सीख रहे हैं और इसके बाद भी और भी कई कोस्टन हैं जैसे दिसंबर 2013 में आया है यहाँ पर ये हमने अंसर भी दिया हुआ है तो आप ये चेक करना कि क्या इसका अंसर यही होगा या नहीं होगा यह आपकी प्रैक्टिस के लिए दोस्तों करवाने को मैं करवा सकता हूँ सभी के सभी कोस्टन करवा सकता हूँ बिलकुल असाने लेकिन आपकी प्रैक्टिस होना बहुत ज्यादा ज़रूरी है तो यह भी कर शकते हैं दोस्तों तो यहाँ पे मैंने करीब तीन से च्यार कोशन आप सभी के लिए छोड़ दीए यह आप करके देखना और इन कोशन में आपको कोई वी किसी भी तरह की कोई दिक्कत आती है कोई परेशानी आती है तो आप हमसे पूछ सकते हैं यह हमारा सितना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेल कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभीतक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो पढ़ी असाने से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी और आप सभी का सवागत है हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का सवागत हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज की जो वीडियो ये हमारे लिए बहुत ज्यादा important होने वाले है और ये जैसा कि आपने थमनल में देखा कि ये आपके होस उडा देगी दोस्तो बिल्कुल सच कह रहा हूँ ये वीडियो देखके आप बिल्कुल हैरान रहे जाएंगे कि UCC.net के अंदर दुनिया क सबसे असान question डिटो कोपी question आते हैं इस तरह के question दुनिया के साइद किसी exam के अंदर आते हो तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तो और मेरा ये पूरा दावा है कि ये वीडियो देखने के बाद आप जरूर कहेंगे omg और दोस्तो अगर आपको ह वीडियो देख लेते तो आपका नेट तो क्या आपका जे आरफ भी हो सकता है दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमरा पेड़ कोर्श भी जोइन कर सकते हैं इसके इंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के श्टड़ी तो चलिए दोस्तों अब हम सुरुवात करते हैं हमारी वीडियो की और इसमें दिखाते आपको यूजी सी नेट से रिलेटिड चौंकाने वाले कुछ कोश्चन दोस्तों यह देखिए यह हमारा यूजी सी नेट जी आरफ पेपर फर्स्ट जून 2011 का कोश्चन पेपर है ठीक ह की कीमत में 25% की विरिद्धी हुई यदि खर्चा नहीं बढ़ाया जा सकता है तो उपभोग में कमी और मूल उपभोग के वीच अनुपात हमें पता करना है ठीक है यहां पर आप यह कोश्चन की एक बार ही जो हैडिंग है यह आप देख लिजिए अब हम आगे देखते है दोस्तो यह कोशन कब कब आया हो और किस तरह से आया है अब यह देखिए दोस्तो यह हमारे पास पेपर फस्ट जून 2012 का कोशन पेपर है और कोड ओड डेवलू इसके अन्दर में देखते हैं कि यही चोशन किस तरह से रिपीट हुआ है अब इसमें देखे दोस्तों ये रहा हमारा कोशन नमबर 20 पेटरोल की कीमत में 25 परतिसत वृद्धी होती है ग्राहक को अपना उपभूगत किस परतिसत में कम करना चाहिए जिससे कि पेटरोल का पहला विल बदले नहीं यहां पे आप देख सकते कि बिलकुल असानी से किस तरह से इन्होंने कोशन दिया हुआ है और पहले भी इन्होंने 25 परतिसत की बात की थी और अब भी ये 25 परतिसत की बात कर रहे है यानि कि डिट्टो कोपी कोश्चन है और अब हम यह देखते हैं दोस्तों यही कोश्चन दुबारा यानि कि तीसरी बार यह कोश्चन कब आया है अब यह देखे दोस्तों आपके सामने UGC NET 2019 का कोश्चन पेपर है 24 जून का पेपर है यह और मौर्निंग सिफ्ट है इसके अंदर हम देखते हैं दोस्तों यह कोश्चन किस तरह से रिपीट हुआ है आप देखके बिलकुल हैरान रहे जाएंगे दोस्तों यह कोश्चन अब यह देखे यह हमारा कोश्चन नमबर 26 है इसके अंदर इन्होंने कहा है कि in a new budget the price of petrol rose by 25% by how much percent must a person reduce his consumption so that expenditure on it does not increase इसका मतलब यह है दोस्तों की प्राइज जो पेट्रोल का प्राइज है वो 25% बढ़ गया है तो एक व्यक्ति को अपना कितने परतिस अपना खर्च कम करना चाहिए ताकि उसकी जिन्दगी पे कोई effect ना पड़े तो दोस्तों यहां पे आप बिल्कुल असानी से देख सकते हैं बिल्कुल डिट्टो कोपी यही हमारा कोईशन 2012 के अंदर आया था और यही अब 2019 के अंदर आ गया है और इसके अंदर सबसे खास बात यह है दोस्तों इसकी जो statement और इसका जो answer है बिल्कुल सेम है डिट्टो कोपी है इसका answer हर बार सेम आता है तो आप यह question बिल्कुल असानी से देख सकते हैं कि किस तरह से question repeat हुआ है और अब हम यह देखेंगे दोस्तों कि यह question हमें किस तरह से करना है तो देखा दोस्तों आपने किस तरह से UGC net के अंदर डिट्टो कोपी question repeat होते हैं और दोस्तों हमने और भी काफी वीडियोज बनाई हैं उसके अंदर और जो topic है उन में से दिखाए हैं हमने जैसे logical reasoning में teaching aptitude में research में कि ऐसे कौन से question है जो डिक्टो कोपी repeat होते हैं चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं कि यह petrol की कीमत में व्रिधी वाले question किस तरह से किये जाते हैं दोस्तों इसमें जो एक खास बात होते हैं वो यह होते हैं कि जो कीमत है कीमत के अंदर व्रिधी देऊ होते हमें कुछ percentage और हमें यह कहा जाता कि हमारा जो खर्च है उसके अंदर कितना खर्च कम करना चाहिए ताकि हमारा जो है वैवस्ता वो बिगड़े नहीं तो यह होता है इसके अंदर क्या होता है कि किसी वस्तु का ए परतिशत मुल्य बढ़ा दिया जाता रो उसके बाद हमें पूछा जाता कि हमारा जो खर्च है खर्च में कितने परतिस्द कमी करनी चाहिए तो यह देखिए इससे हम किस तरह से करेंगे अब देखिए इसका जो फॉर्मूला है यह है मुल्य वरिधी पर खर्च में कमी इक्वल टू किसके होगी 100 गुना में A यह होता है जितने परतिसत हमें बढ़ाने के लिए कहा जा रही है देखी यहां पर किमत में 25 परतिसत वृद्धी हुई है तो यहां A की जगए 25 परतिसत आ जाएगा और बटे में 100 जमा में A यानि कि 25 ही यहां पर आएगा अब देखे इस कोशन को हम करके देखते हैं कैसे यह कोशन आएगा इसमें कहा है कि पेटरोल की केमत में 25 परतिसत की वृद्धी होती है तो यह इस फॉर्मले में रखके देखते हैं तो यह रखा हमने 100 गुना में 25 यह आगया हमारा दोस्तों 25 सो आगया धाई हजार आगया ठीक है धाई हजार और नीचे दिया है 100 गुना में A यानि कि 100 गुना में 25 यह हो गया 125 हो गया यहाँ पे हम लिखे लेते हैं 125 हो गया तो यह दोनों की दोनों की आएगी दोस्तों दोनों की दोनों हमारे पास ही आजएगा पत्चिस सो बटा में एक सो पत्चिस ये हमारे पास आ जाएगा जब अब धाई हजार को जब हम एक सो पत्चिस से डिवाइड करेंगे या काटेंगे तो ये बीस परशेंट आएगा यानि कि बीस आनसर इसका आएगा यहाँ पे ए इसका उप्शन एबिलकुल राइट उप्शन इसका हो जाएगा तो इस तरह से हमें बिलकुल असानी से कोशन करना है यहाँ पे अगर पच्चिस के जगए चालिस दे दे जो भी दे दे वो हमें A की जगए रखते जाना है और वो हमेरा आनसर आता जाएगा और दूसरी बात दोस्तो अगर यहाँ पे ये कह देते हैं कि लगाना है तो इस तरह से बिलकुल असानी से कोशन कर सकते हैं और आगे देखते हैं यहाँ जून 2011 के अंदर कोशन आया था इसके अंदर भी वही है दोस्तों same to same बात है तेल की कीमट में 25% की वरिद्धी हुई यदि खर्च बढ़ाने की अनुमती नहीं है यानि कि खर्च नहीं बढ़ा सकता तो खपत में कमी वही बात आगी दोस्तों यानि कि खर्च में कितना कमी करना है हमें वो बतानी है, सबसे पहले हमें वो निकालना और फिर क्या है, मूल खपत के वीच का अनुपात यानि कि इसमें थोड़ा सा जो कोश्चन है वो बढ़ा दिया अब देखिए, सबसे पहले इसमें खपत में कमी की ये बात पूछ रहा है तो यहां पे हमने देखा कि खपत में कमी कितनी परतिशत करनी पड़ेगी, बीस परतिशत करनी पड़ेगी तो यहां पे खपत में कमी हम यहां पे निकाल लेते हैं कि बीस परतिशत हमारा आ गया है, दोबारा निकालने की जरूरत नहीं है अब आगे देखते हैं खपत में कमी और मूल खपत के बीच का अनपात क्या है ये हमें पता करना है अब देखे पहले हम मानके चलते हैं कि 100% जो है खरचा करते थे उसके बाद क्या है कि 20% हमने कम कर दिया तो अब इन दोनों के बीच का जो अनपात है वो हमें निकालना है अब देखें खपत में कमी कितने परतिस्थ की है हमने 20 परतिस्थ की है और टोटल खपत कितनी होती थी हमान के चलते हैं 100% हमारी खपत होती थी अब देखे इन दोनों के बीच में अनुपात कितना होगा अब इन दोनों के बीच में जो अनुपात होगा दोस्तों वो हमारा एक अनुपात पांच होगा तो एक अनुपात पांच ये उपसा नमबर सी के इंदर हमारा आंसर है दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको यह समझ में आ गया होगा चलिए मैं एक वार फिर से आपको समझा देता हूँ देखें हमारी खपत में कमी कितनी हुई 20% हम अब कम खर्चा करना शुरू कर दिये हैं ठीक है अब यह कहरा कि खपत में कमी और मूल खपत के बीच का अनपाथ तो यह देखना खपत में कमी 20% और मूल खपत हम माल लेते हैं 100% पहले करते थे तो अब इन दोनों के बीच का जो रेसो होगा वो होगा एक रेसो फाइव तो इस तरह से हम यह आनसर निकाल सकते हैं दोस्तों ठीक है अब हम अगला कोशन देखते हैं दोस्तों यह 24 जून 2019 में अभी जो हमारा एक्जाम हुआ था उसके अंदर आया था इसके अंदर में कितने परतिशत की कमी करनी चाहिए ताकि उस पर खर्च नय बढ़े अब देखिए यहां पर स्टेटमेंट भी सही है और जो परतिशत वृद्ध है वो भी सेम दे रखिए तो इसका आंसर है दोस्तों वो भी हमारा बिलकुल सेम आई या निकी 20% इसका आंसर आएगा औ और वो मैंने आपको बताया था कि किस तरह ऐसे होगा 100 गुना में 25 बटे में 100 जमा में 25 यह मैंने आपको बताया था तो इस तरह से करके देखना यह यह जो सवाल आपका बिलकुल उसानी से आजाएगा अब देखें दोस्तो एक चीज और आती है अब ये तो बात होगी हमारी पेट्रोल की कीमत में बृध ही होगी लेकिन कई तरह के कोशन ऐसे हैं जिनके अंदर नहीं वृत वृत की तरीजा व्यास और जो हमारे आयत होते हैं यानि के रेक्टेंगल होते हैं उनके वारे में भी कई कोशन आये हैं तो वो कोशन हम किस तरह से करेंगे सबसे पहले हम कोशन देख लेता है कि किस तरह से आये यहाँ पे देखी यदि एक वृत की तरीजा 50% तक वड़ जाती है तो उस वृत की प्रिधिक की सीमा तक बढ़ेगी यहाँ पे यह सरकल की बात करें सरकल का जो र प्रतिशत वड़ जाती है तो उसके अग्छेतर फल में कितनी विद्धी होगी उसके बाद देखे जैसे यह आया है आयत के बारे में आया है एक रेक्टेंगल के बारे में आया है कि रेक्टेंगल की जो लंबाई और चोड़ाई एक एक प्रतिशत बढ़ जाती है तो उसका के कोशन भी आते हैं अब ये देखते हैं दोस्तों इस तरह के कोशन हमें कैसे करने हैं देखिए सबसे पहले बात करते हैं वरित यानि कि जो सर्कल जो होता है हमारा यहां पे आप इंगलिस में भी देख सकते हैं यह कोशन हमने इंगलिस में भी लिखा हुआ है यानि कि जो सर कि किसी सरकल की ए परतिशत रेडियस बढ़ा दी जाती है तो उसकी प्रीधी प्रीधी माने तो पैरामेटर यानि कि पैरामेटर में क्या डिफरेंस होगा अब पैरामेटर की बात करें तो पैरामेटर क्या होगा देखें पैरामेटर भी मैं बता देता हूं पैरामेटर क्या ह होता है जैसे कि कोई बन्दा यहां से चला और घूम फिर के यहां से यहां से यहीं पर आ गया यह जो दूरी होती है इसे हम कहते हैं दोस्तों पैरा मेटर या प्रीधिक कहते हैं तो इसका जो कोशन है इसमें पोचा है कि किसी विरद की जो रेडिय से वो ए परतिसती 30 बढ़ जाती है तो उसके parameter में कितना percent बदलाओ होगा तो इसका जो answer होता है दोस्तों वह बिलकुल simple है जिदी किसी वृत की तरीजा ए प्रसेंट बढ़ाई जाती है तो उसकी पृधि में ए परसेंट की ही बढ़ोतरी होगी यह बिल्कुल इससे ही आएगा दोस्तों जैसे यह देखेशने 50% रेडियस बढ़ाई है तो इसका जो पैरे पैरामेटर दोस्तों वह भी 50% ही बढ़ेगा जितना रेडियस बढ़ेगा उतना यह हमारा पैरामेटर बढ़ेगा इसके अंदर ज्यादा दे दिया जाए ना दोस्तों तो हमारी गड़वड हो जाए यह चीज आप ध्यान में रखना सरकल में अगर रेडियस बढ़ रही है तो उसका पैरामेटर भी सेम टू सेम उतना ही बढ़ेगा यहां पर हमने यह जो एक्जामपल भी दे रखाई यहां पर आप बिल्कुल असा देने की पूरी-पूरी कोशिस करेंगे और आगे दोस्तों आगे हमारे पास यह दिसम्बर 2007 के अंदर कोश्चन आया था इसके अंदर काया कि किसी वृत की तरिज्या 50% बढ़ जाती है अब देखी यहां भी इसने यही का था वृत की तरिज्या 50% बढ़ जाती है लेकिन इनमें डिफरेंस क्या है वह देखते हैं यहां पर इन्होंने कहा है कि उसके अग्छेत्र रफल में व्रीद्धी हुई यहां पर जो एरिये की बात चल रही है और यहां पर क्या है दोस्तों यहां पर हमारे पैरामेटर की बात चल रही है यानि कि इसकी प्रीधी की बात च तो एरिया का जो फॉर्मूला है वो अलग होगा दोस्तों उसका फॉर्मूला क्या होगा उसका फॉर्मूला हम देख लिते हैं देखिए यह जो फॉर्मूला है दोस्तों यह हमारा दो भुजा वाले जितने भी हमारे आयत है वर्ग है या फिर हमारा जो सरकल है उसके उपर य यदि किसी दो भुजा वाली आकरती जैसे आयत वर्ग या वृत ये वृत के अंदर वैसे दो भुजा नहीं होते लेकिन फिर भी इस पे लागू होता है में एक्स परतीसत की वृती होते तो उसका अक्छे तरफल का फॉर्मूला ये है अब देखिए उसका फॉर्मूला क्या है उसका फॉर्मूला ये है सो जमामे ए सो जमामे बी ये कर लिया हमने बटे में सो और माइनस में सो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है तो इसमें हम देखते हैं कि इसमें ये लागू किस तरह से होगा तो इसमें होगा दोस्तों यहां पर सबसे पहले हम देखते हैं बढ़ोतरी की बात चल रही है से पहले हम सो पलस में पचास करते तो यह कितना जी आए दोस्तों हमारे पास एक सो पचास आजाएगा और फिर दोबारा सो जमा में पचास करेंगे तो यह आएगा दोस्तों हमारे पास जब हम एक सो पचास को गुना करेंगे तो यह आएगा दोस्तों हमारे पास जब हम 150 और 150 को गुना करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आएगा मैं यहां पे थोड़ा यहां पे लिख देते हैं यह आएगा 225 00 आजाएगा अब बटे में यहां पे 100 है यहां पे यह देखी यह 100 है हमारा तो दो जिरो से दो जिरो कट गी अब हमारे पास क्या गया दोस्तों दोस्तों पच्छिस आ गया अब दोस्तों पच्छिस में यह देखिए यहां पे हमारे पास सो है माइनस सो करेंगे तो क्या गया दोस्तों हमारे पास एक सो पच्छिस आंसर आएगा यहां से तो यहां से हम बिलकुल असानी से यह कोश्चन कर सकते हैं बस आपको यह धियान में रखना है कि यहां पिस एरिये के बारे में पूछा हुआ है या पैरामेटर के बारे में अब हम अगला कोश्चन देखते हैं दोस्तो अब देखिए इसने यही बात कही है कि जब एक आयत के लंबाई और चुड़ाई में एक एक परसेंट की तूरूटी की जाते है तो आयत के एक छेतर फ़ल में तूरूटी क्या होगी अब इसमें सेम टू सेम यही लगेगा दोस्तो यह जो कोश्चन यह जो फॉर्मूला है यह हमारा लगेगा यह जो है हमारा ठीक है यह आप इसके अंदर करके देखना इसके अंदर क्या करोगे 100 जमा में 1 100 जमा में 1 और बटे में 100 माइनस में 100 इस तरीके से आप ये कोशन बिल्कुल उसानी से आजाएगा अगर आपको कोई प्रोब्लम आते तो आप हमसे पूछ सकते हैं आगे ही जो हमारा कोशन है दोस्तों ये भी same to same वैसा ही है same to same इसके अंदर वही फॉर्मूला लगेगा और यह कोशन है, इसमें वही फॉर्मूला लगेगा, यह तीनों के तीनों कोशन आप करके देखना दोस्तों, अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रोबलम आती है, तो हम इविनिंग की वीडियो में आपको यह करवाएंगे, सभी के सबी तो सबसे पहले आप प्रैक्टिस करके देखना सभी कोशन करके देखना अगर कोई प्रोब्लम आती है तो हमें बताना तो दोस्तो आज के लिए वसी तना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो उसी वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का वटन जरूर दबाएए ताकि आप हमारी आने वाले वीडियो को शानी से देख सके हैं थैंक्यू दोस्तो अगर आप चाहे तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाले वीडियो बढ़ी असानी से हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रहोतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो आज हम मैथमेटिकल रिजनिंग में एज वाले कोशन करने वाले हैं आपने काफी तरह के ऐसे कोशन देखे होंगे जिसके अंदर पिता की जो उमर होते हैं वो बेटे की उमर से तीन गुना जादा दी होई होते हैं और कहते कि दस सालवाद उनकी उमर इतनी हो जाएगी तो उनकी वरतमान उमर कितनी हैं तो इस तरह के कोशन UGC NET में भी काफी कोशन आज तक आये हैं और आगे इन में से आने के संभावना है तो ये टोपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है तो दोस्तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाले है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तो अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमारा पेड़ कोर्श भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के सब्सक्राइब के लाइव मोक टेस्ट देते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा पेड़ कोर्श जोइन करना है त था और धीरी धीरी हम सभी एर के दिखाएंगे कि कब कब कोशन आये हैं इसमें कहाए कि दो व्यक्तियों में ए और बी की आईू का जोड़ कितना है 50 वर्स है 5 वर्स पुरू उनकी आयू का नुपात 5 नुपात तीन था ए और विकी वर्तमान आयू क्या है देखिए दोस्त इसे हम shortcut तरीके से कैसे निकालेंगों वो देखेंगे सबसे पहले देखेंगे इन्होंने कहाए कि A और B की आयू का जोड की तरह 50 वर्ष है तो इनमें 4 की 4 जो option है उनमें सभी में इनका जोड की तरह 50 वर्ष दिया हुआ है लेकिन अब दूसरा जो है इस पे हम ध्यान देते है पांच वर्ष पूरू उनकी आयू का अनुपात 5 अनुपात 3 था A और B की वर्तमान आयू क्या है ये हमें बताना है दोस्तों ठीक है तो हम एक टाइम के लिए मान के चलते कोई भी option ले लेते जैसे बी option हमने ले लिया तो यह यहां पर इन्होंने वर्तमान आयू दी हुई है 35 और 15 वर्तमान आयू दी हुई है अगर हम इनमें 5 पांच वर्तमान आयू करते तो कितना आएगा यह आज आएगा हमारा 30 वर्त और यह आएगा हमारा 10 वर्त अब देखिए क्या इनके अंदर जो अनुपात है वो 5 अनुपात 3 का अनुपात आ रहा है या नहीं आ रहा है यह देखिए 10 यह देखिए 10 और 10 का करेंगे और भीस में से पांच माइनस करेंगे यह हो जाएगा हमारा पत्चिस और यह हो जाएगा हमारा पंधरा अब देखते हैं पत्चिस और पंधरा इनके अंदर अनुपात कितना है इसके अंदर देखें यह जाएगा पंचो पंचो पत्चिस यह पांच और यह पांच त तीन निकल रहा है और इन दोनों का जो जोड है वो भी 50 आ रहा है तो इस तरह से दोस्तों हम सोटकट तरीके से भी इस कोशन को कर शकते हैं बिलकुल असानी से और दूसरा जो तरीका वो आप जानते हैं कि माना एक एक वैक्ति कि आई उएक्स है तो बी की क्या होगी 50 माइनस एक्स हो जाएगी तो उस तरीके से भी हम कर सकते हैं और आगे हम कोशन देखते हैं दोस्तों आगे हम किस तरह से सोटकट मैथर से करेंगे और दोस्तों अगर आप कोई कोशन अभी वी समझ में नहीं आया तो आप हमें बता सकते हैं आप हमें वाट्सअप पे मैसिज किया क के साथ और बताया करें कि सर्म मुझे ये कोशन नहीं आया तो हम आपको वहां पे समझाने की कोशिश करेंगे चलिए अगला कोशन देखते हैं ये हमारा दिसंबर 2013 के अंदर आये था इसमें कहा है कि अनील की उमर सुनीता की उमर से दो गुनी है ठीक है इसने कहा है कि दो तो अनील की जो उमर है वो क्या होगी दोस्तो 2X यहां पर हो जाएगी अब देखिए तीन eating वर्स पहले यानिजिन साल पहले की बात कर रहा हैं तो उसकी उमर सुनीता की उमर से तीन गुनीत थी तो अब देखिए इसमें क्या होगा इन दोनों में हम माइनस 33 कर देते हैं य इन वर्ष पहले उसकी उमर सुनीता की उमर से 3 गुनी थी यानिकि इसकी उमर से 3 गुनी थी तो इसको हम क्या करेंगे दोस्तो 3 से multiply करेंगे यानिकि जिसकी उमर कम हो उसको हम multiply करेंगे तो हमारी equation equal होगी अब देखिए यह हो जाएगा 3x-3 तिया 9 यहां पे होगा 2x माइनस में 3 यह हो जाएगा हमारे पास अब देखिए यह जो 2x है यहां पे आएगा तो यह हमारे पास रह जाएगा दोस्तों x एक रह जाएगा और फिर यह जो 9 है 9 यहां पे आएगा यहां पर यह नो माइनस का है यहां के क्या हो जाएगा इस तरफ पलस का हो जाएगा पलस के नो माइनस के थरी तो कितना रह जाएगा हमारे पास X ब्राबर में क्या जाएगा 6 आ जाएगा अब देखी X क्या आया है X आया हमारे पास सुनीता की उम्र आई है X अब अनील की उमर क्या होगी छे दुनी बारा यहां पे आ जाएगी और यही इसने पूछा कि अनील की वर्तमान उमर क्या है तो यह दोस्तो बारा उमर इन्होंने दी हुई है दोस्तो आप इसका स्क्रेंशोट ले सकते हैं और अगर समझ में ना आए तो आप ये वीडियो ए ये देखे इसके अंदर इसने क्या कहा है पिता और उसके पुत्र की आयू का मध्यमान 27 वर्स है अब मध्यमान का मतल़ होता है दोस्तो उनका हाफ एवरेज यानि कि हाफ आधा कहते है मध्यमान ठीक है पिता और उसके पुत्र की आयू का मध्यमान 27 है तो यानि कि टोटल कितना होगा दोस्तों टोटल के लिए हम दो से मल्टिप्लाइ करेंगे 27 दुनी चौवन यान कि इसका अर्थी है कि पिता और पुत्तर की आयू का योग कितना है चौवन वर्स है यहाँ पे हम लिख लेते हैं जैसे कि पिता को हम पी लिख देते हैं और बेटे को हम बी लिख दोनों की आयू का योग कितना है चौवन वर्स है अब देखिए यहाँ पे हमारी दो एक्वेशन बन रही है एक तो सबसे पहले पिता और पुत्तर की आयू का योग कितना है चौवन अब यह देखिए च्यारों के च्यारों को आप एड़ कर ले ना च्यारों की उमर गुना हो जाएगा अब देखिए यह जो option है ना इन सभी में 18 18 एड़ करके देख लेते हैं इन में से random तरीके से आप एक ले लीजी हम ले ले लेते हैं चालिस ले ले लेते हैं चालिस जमा में 18 हमने किया ठीक है और फिर हम 14 जमा में 18 करते हैं अब देखिए 40 और 40 में से 18 एड़ किया तो यह कितना हो जाएगा और 14 पलस में 18 करेंगे तो यह कितना आएगा दोस्तों 18 2 32 और यानि की 32 यहां पर आ जाएगा अब देखिए इसमें का है कि 18 साल बाद पिता अपने पुत्तल की आयूँ से दोगना हो जाएगा यहां पर हम देख सकते हैं कि यह दोगना नहीं है यह जो 58 यह 32 का दोगना नहीं है तो यह जो ऑप्शन अपना टूँ यह नहीं होग अब हम उप्सन नमबर ए देखते हैं अब ए में ए करके देखे दोस्तों ए करके दिखा रहा हुआ है आपको ए में 42 वर्स दी है इसमें हम 18 वर्स एड़ कर रहे हैं इसी तरीके से 12 वर्स दी है 12 में हम 18 एड़ कर रहे हैं 42 का हो जाएगा दोस्तों हमारे पास 60 वर्स और यह हो पुत्र की आयू है और उपर वाली है हमारी पिता की आयू है तो दोस्तों इस तरीके से आप बिलकुल असानी से सोट कुट मैथ़ड अपना के भी ये कुशन निकाल सकते हैं और दूसरा जो ट्रेडिशनल तरीका है वो उस तरीके से निकाल सकते कि पिता और पुत्र की आयू का योग है वो हमारा चौवन वर्स है जैसे कि P पलस में B हो गया चौवन वर्स तो P क्या होगा P हो जाया चौवन माइनस में B इस तरीके से आप निकाल सकते और आगे फिर 18 साल का करके वो पूरा लंबा प्रोसेस करके यह कोशन आप निकाल सकते हैं लेकिन बैटर यह रहेगा कि आप उप्शन में पूर्ट अप करके देखिए वहाँ से जल्दी उप्शन आजाएगा और अब हम अगला कोशन देखते हैं दोस्तों यह हमारा जून 2015 का कोशन है इस के देखिए वर्तमान में एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है तो इसे देखिए इसे हम कैसे करेंगे इसमें हम सिस्टमेटिक धंग से चलने की कोशिस करेंगे वर्तमान में एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है तो पहली line से ही हमें question को साथ में लेके चलना है यहाँ पे इसने कहा है कि एक व्यक्ति अपने बेटे से 4 गुना बेटा बड़ा है तो इसमें बेटे की जो उम्र है वो माल लेते हैं दोस्तों हमने x माल ली और जो व्यक्ति है व्यक्ति को हम v ही लिख लेते हैं व्यक्ति व्यक्ति की उम्र कितने होगी दोस्तों 4x हो जाए क्योंकि इसने कहा है कि बेटे से 4 गुना बड़ा है अपनी पत्नी से 3 साल बड़ा है और जो इसकी पत्नी है इसका मतलब क्या है दोस्तों यहां से पढ़ने की कोशिश किजी अपनी पत्नी से 3 साल बड़ा है तो इसका मतलब क्या है इसकी जो पत्नी है P से डिनोट करते है वो क्या होगा 4X-3 यानि कि सीधा सा मतलब है कि इसकी ज तीन साल चोटी है, यह हमारी एक्वेशन बन गई, अब आगे देखते हैं, तीन साल के बाद, तीन साल बाद की यह बात कर रहा है, तीन साल के बाद, उसके बेटे की आयू पंधरा साल हो जाएगी, अब तीन साल के बाद, तीन साल के बाद, एक्वेशन क्या बनेगी, एक्स पलस में थरी कितनी हो जाएगी उसकी उमर 15 साल हो जाएगी यह देखिए यह एक्वेशन चो बन रहे न उसे समझने की कोशिश करो दोस्तों तीन साल के बाद उसके बेटे की आयू 15 वर्स हो जाएगी बेटे की आयू यह है इसे बेटे की एड़ कर दिये तो टोटल कितनी हो आयू की इक्वेशन क्या है? च्यार एक्स माइनस थरी अब च्यार एक्स की जगेजब हम 12 रखेंगे यहां पर नियुकर करके देखे लिते हैं साल बाद कितनी होगी तो 45 के इंदर जब हम 5 एड करेंगे तो हमारे पास क्या जाएगा 50 इसका अंसर आ जाएगा तो दोस्तों इस तरह से बिलकुल असानी से यह कोशन भी निकाल सकते हैं बस इन कोशन में थोड़ा सापको सोचने की जरूरत होते हैं बिलकुल असान कोशन हो कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टेडी नोट से देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक ओल्डीर कोशन पेपर देते हैं विद टोपिक वाइज कोशन जैसे के आज तक विसर्च के कोशन आ चुके हैं वह हमने अलग करके हैं इस तरीके से सभी 10 य सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाये बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असाने से हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी और आप सभी का सवागत है हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का सवागत हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तों आज हम मैथमेटिकल रिजिनिंग में और यानि की एवरेज वाले कोशन करने वाले हैं आपने इस तरह के कोशन देखे हुए होंगे कोशन पेपर में और इस तरह की काफी कोशन आज तक आये हैं दोस्तों ये कोशन करना हमारे लिए काफी जरूरी है और यह कोशन बिल्कुल असान है बस थोड़ा से हमें इनको समझने की जरूरत है आप बिल्कुल असानी से इनको कर सकते हैं दस सेकंड के अंदर तो इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल असानी से बताएंगे कि आप किस तरह से कोश्चन कर सकते हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना ये देखे दोस्तों ये हमारा दिसंबर 2012 के अंदर कोश्चन आया था इसके अंदर इन्होंने कहा है कि एक ग्रूप में प्रिक्ष्णों की संख्या 40 है यानि कि यहां पर माल लेते कि एक ग्रूप में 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 मर है 40 है 40 में मर दिये हुए यहां पर हम ले लेते हैं टोटल है 40 अब इसमें पहले दस सदस्यों का और इन्होंने 35 दिया हुआ है दोस्तों यहां पर मिश्टेक होगे 35 नहीं यह 3.5 है यहाँ पर यह देख सकते हैं आप ठीक है तो 30 का जो ओस्त है वह भी हम यहाँ पर लिख लेते हैं और से मल्टिप鉑ाई करेंगे तो यह आजए चैना दोस्तों हमारे पास 105 हमारे पास आजएगा अब इन दोनों को हम एड़ करेंगे यह देखिए एड़ करेंगे यह जीरो फांस पांस दस की जीरो आसिल एक और यह जाय 5 और यह जहने कि 151 हमारे पास आ गया और यह देखि यहाँ पर हमारे पास कितना था टोटल कितना था 40 लोग थे तो इसका ओस्त क्या होगा दोस्तों और स्के लिए हम टोटल यानि कि जो कि जो हमारा है या बटे में 40 एक सोपचास में 40 जीरो से 0 कुटकी 15 बटे चार यानि की option number 6 का answer आ जाएगा तो इस तरह से बिलकुल असानी से आप कर शकते हैं और आगे देखना दोस्तों UGC ऐसे ही असान असान question देता है हमेसा average question देता है UGC ऐसे नहीं है कि बहुत मुश्किल कभी नहीं देता बस थोड़ा सामें ध्यान देने की जरूरत होती है चल च्यार संख्याओं का माध्य सो है च्यार संख्याओं दी है A B C D इनका माध्य कितना दी है माध्य मतलब मेन या average हम कह सकते है वो इन्होंने दिया है सो दिया है यदि C सत्र है तो से संख्याओं का माध्य है क्या होगा ये हमें बताना है अब देखिए इसके अंदर क्या है क इन्होंने average दिये और इन्होंने ये बताया नहीं है कि A कितना है, B कितना है, और D कितना है, अब देखिए, चार संख्याओ का माध्य कितना है दोस्तो, 100 यहाँ पे दिया है, तो total कितना हो जाए दोस्तो, सबसे पहले हम total निकालते, तो total के लिए क्या करेंगे, चार गुना मे 100 करेंगे, कितना आजाएगा हमारे पास, 400 आजाएगा, अब देखिए, अब इसने कहाए कि ये दि C सत्तर है, C की जो value कितनी दिया है दोस्तों, यहाँ पे इन्होंने सत्तर दिया है, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, चार शो में से हम सत्तर माइनस करेंगे, तो ये क्या आजाएगा हमारे पास, 330 हमारे पास आजाएगा, अब इसने कहाए कि से संख्याओं का माध्य क्या होगा, जो लाश्ट में बच गी, कितनी बच गी हमारे पास, 3 संख्याओं बच गी, उनका माध्य क्या होगा, अब देखिए, 330 बटे में 3 करेंगे हम, ये आएगा 110 यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा और जो 110 है वो है हमारा option number D तो यहां से आप बिल्कुल असानी से निकाल सकते हैं तो आप देख सकते कि कितने असान असान question यूजी सी दे रहा है और अब हम अगला question देखते दोस्तों यह हमारा December 2013 के इंदरा था विद्यार्थियों की एक कश्या के प्रापतंकों का मध्य 65 है यानि की एक कलास उसके अंदर जितने विद्यार्थिय उनके बिल्क जो अंका हैं उनका जो average है दोस्तों वो 65 यहां पर इन्होंने दिया हुआ है कश्या के आधे विद्यार्थियों का प्राप्तंक 45 है अब देखिए जो आधे विद्यार्थिय उनका जो मध्यां की यानिyu किदने है कि फोटी फाइब है और सब्से पहले एक चीज यहां पर जो total हुद्यार दोस्तों 40 है हमारे पास total कितने है 40 और 40 के सभी के सभी का average कितना है 65 है अब यहां पे कक्षा के आधे विद्यार्थियों का मध्धे 45 है आधे का मतलब क्या है दोस्तों 20 जो विद्यार्थे उनका जो मध्धे है 45 है अब क्या करना है बच्चे वे विद्यार्थियों के प्राप्तं का मध्धे क्या है वो हमें निकालना है अब देख चलो जीरो आजएगा और अगे इस अद्धे विद्यारतियों का माध्वार कितना 25 है why is लिवन बीस को 45 में करेंगे दोस्तों हमारे पास 900 अब देखिए अब हमारे पास कितने विद्यारति रहे गए 20 हमारे स्विध्यार्थी रहे गए और यहां पे जो अंग है वह कितने रहे गए जब 26 में से हम 900 माइनस करेंगे तो दोस्तों यह आ जाएगा हमारे पास हुआ है तो दोस्तों यहां से आप बिल्कुल असानी से निकाल सकते हैं अब हम अगला कोशन देखते दोस्तों यह देखिए यह कोशन भी बिल्कुल असान है इसके इंदर क्या कहा है? 210 चात्रों का एक समहू किसी प्रिक्षिया में सामिल हुआ ठीक है 210 चात्र है total वो किसी एक्जाम के अंदर बैठे एक बटे तीन में एक तिहाई में चात्रों का मध्धे 60 पाया जाता है तब संपूर्ण समहू का मध्धे क्या होगा अब ये देखिए दोस्तों, ये बिलकुल आसान है मुँआ आपको बताते हूँ कैसे होगा ये देखिए टोटल हमारे पास कितने है टोटल है हमारे पास 210 है अब देखिए एक तियाही चातरों का मध्य 60 calculation है सब से पहले हमें ये पता होना चायी कि कि एक त्याई कितना होता है 210 का 210 का एक त्याई हम निकालते हैं 210 बटे में थरी कर लेते हैं तो यह कितना आएगा दोस्तों हमारे पास 70 यहां से आजाएगा यानि कि 70 जो student है उनका average कितना है 60 दिया है और दो सेस चात्रों का 78 पाया जाता है अब सेस चात्र कितने रहेंगे दोस्तों हमारे पास वो रहेंगे 140 रहेंगे ठीक है 140 का जो माध्य वो कितना है 78 दिया है अब देखी अब हमें टोटल का वो अमाध्धे निकालना है तो 70 को 60 से गुना करेंगे 6 सता 42 यानि की 42 सो आ जाएगा यहां से हमारे पास और फिर 140 को 78 से मल्टिपलाई करेंगे तो मैं अभी करके देख लेखता हूं वो कितना एगा 140 मल्टिपलाई में 78 यह आ जाएगा 10,920 यहां से आ जाएगा यानि की 10,920 यहां पे मैं लिख लेता हूं अब देखे दोस्तों यहां पे हम क्या करेंगे इन दोनों को एड़ करेंगे फिर हम पूरा एवरेज निकालेंगे अब देखे इनको जब हम एड़ करेंगे पलस में 42 यह 15,120 आ जाएगा 15,120 यहां से आ गया हमारे पास अब हमें एवरेज निकालना है टोटल का तो 15,120 को हम डिवाइड किससे करेंगे 210 से हम डिवाइड करेंगे 210 से हम जब इनको डिवाइड करेंगे जब हम 15,120 को 210 से डिवाइड करेंगे तो दोस्तो यह आ जाएगा हमारे पास 72 आ जाएगा 72 हमारा option number 4 दिया हुआ है तो दोस्तो इस तरह से बिलकुल अचानी से आप करशकते हैं और एक बार फिर शे मैं बता देता हूँ यह question कैसे आएगा सबसे पहले हमारे पास टोटल जो 210 दिये हुए है 210 में एक तिहाई छात्रों का माध्य साथ दिया है एक तिहाई का मतलब होता है दोस्तों 70 जो student है उनका माध्य साथ दिया है और फिर जो बच के सेश चातर सेश चातर बचे हमारे पास 140 140 का 78 दिया हुआ है इन्होंने तो अब टोटल का हमें निकालने है टोटल का निकालने के लिए पहले 70 को 60 से मल्टिप्लाइ करेंगे 42 हो आ गया फिर 140 को 78 से करेंगे तो 10,920 आ जाएगा और फिर इन दोनों को हम एड़ करेंगे इन दोनों को एड़ करने से 15,120 आ गया अब 15,120 को 210 से हम डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएगा हमारे पास 72 आ जाएगा तो इस तरह से बिल्कुल असानी से कर सकते हैं और दोस्तो इस तरह के कोशन अब की वार भी आने के संभावना है क्योंकि यह कोशन काफी सालों से आ रहे हैं तो चलिए दोस्तो अब हम अगला कोशन देखते हैं यह देखिए अब यह देखिए दोस्तो यह हमारा अगस्त 2016 का कोशन पेपर है और यह कोशन दोस्तों आप सभी को करना है अपने हिसाब से करना बिलकुल असान है दोस्तों कोई इसमें घबराने वाली बात नहीं है जैसे हमने पीछे की कोशन की वैसे ही ये कोशन है आप थोड़ा सा दिमाग लगाना और देखना इसका अंसर क्या आएगा प्रैक्टिस करना जरूरी है दोस्तों और अगर आपको कोई भी प्रोब्लम आती है इस कोशन के इंदरा आपको समझ में नहीं आता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं आप हमें वर्टसप कर सकते हैं ये नमबर हमने दिया हुआ है और इस नमबर से आप हमारा पेड़ ग्रूप भी जोइन कर सकते हैं अग दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जुरू दबाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को असानी से देख सके थैंक्यू दोस्तो दोस्तो अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड़ कोर्श भी जोइन कर सकते हैं इसके इंदर हम आपको सभी टैन यूनिट के सब्सक्राइब को अलग लग किये हुए मिलेंगे इसके साथ दोस्तो हम आपको सभी टैन यूनिट के लाइव जल्दी से जल्दी हमें इस वाटस अबनार पर कॉंटेक्ट किजिए दोस्तो मेरा नाम रहतास निमी और आप सभी का सवागत है हमारे यूट्ब चैनल निमी जी नैट पर दोस्तो आज हम मैथमेटिकल रिजिनिंग में तीन से चार तरह के कोशन करने वाले हैं देखिए द काफी तरह के question आ सकते हैं लेकिन हम उन चीजों पर फोकस कर रहें जो यूजी सी net के अंदर बार बार पूछी जाती है जो concept बार बार आता है यूजी सी net के अंदर तो आज हम आपके सामने तीन से चार तरह के question लेके आये इनमें से करीब 10 से 15 बार question आये हैं दोस्तों तो यह टोपिक है हमारे लिए करना बहुत ज्यादा जरूरी है और सबसे ज्यादा जरूरी चीज यह होते है दोस्तों कि हमें यह पता होना चाहिए कि हमें क्या पढ़ना और क्या नहीं पढ़ना तभी हमारा एक्जाम के लिए हो सकता है तो हम यहाँ पे आपके लिए चुनिंदा ऐसे कोशन लेके आई हैं जो बार बार रिपीट होते हैं कोशन पेपर में तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से अब ये देखिए दोस्तों ये हमारा दिसंबर 2014 के अंदर कोशन आया था अनुपात का यानि की रेसों का और ये कोशन हमारा तीन से चार बार आ चुका है और अभी जो हमारा रिसेंटली पेपर हुआ था जून 2019 का कोशन पेपर हुआ था उसमें भी ये कोशन आया था अब देखिए इस कोशन को हम किस तरह से करेंगे वो हम बिलकुल असानी से देखेंगे देखिए सबसे पहले इसने दिया है कि दो संख्या है जिन का अनुपात कितना है थरी अनुपात 5 यानि कि रेसो कितना दिया है थरी रेसो 5 दिया है अगर इसमें से 9 को उन संख्या में से घटा दिया जाए यानि कि ये जो उपर रेसो दिया है इसमें से 9 माइनस कर दिया जाए तो हमारा जो रेसो कितना हो जाएगा 12 रेसो 23 हो हमें यहाँ पे क्या है कि संख्याई निकालनी है दी हुई नहीं है यहाँ पे ठीक है तो इसके लिए हम X माल लेते हैं तो यहाँ पे माल लिया 3X जो संख्या है और दूसरी हमने माल लिए 5X अब इसमें क्या करेंगे अगर उन में से 9 को घटा दिया जाए तो इनमें हम माइनस 9 कर लेते हैं और यहाँ भी हमने माइनस 9 कर लिया अब देखिए अब जो रेस है वो हमारा क्या हो जाए दोस्तों इक्वल टू 12 बटे 23 इसका रेसो हो जाएगा अब देखिए इसको कैसे सॉल्ड करेंगे अब इनमें हम क्रोस मल्टिप्लिकेशन करेंगे यानि की एक दूसरे के साथ हो गुना करेंगे 23 है 23 की इसके साथ मल्टिप्लाई करेंगे और 12 है 12 की इसके साथ मल्टिप्लिकेशन करेंगे अब देखिए यहाँ पे मैं equation लिख लेता हूं इसको जब हम 3 से multiply करेंगे तो ये आजाएगा हमरे पास 69 ये आजाएगा 69X आजाएगा माइनस में जब हम 23 को 9 से multiply करेंगे तो ये आजाएगा दोस्तों हमरे पास 207 आजाएगा equal to में अब ये देखिए 12 पंज़े 6 ये आजाएगा 6X और 12,9,108 यानि कि यह आ जाएगा हमारे पास 108 आ जाएगा अब देखिए अब इसे हम कैसे करेंगे यह जो 60X है दोस्तों यह यहाँ पे आएगा यहाँ पे पलस है यहाँ के क्या आ जाएगा माइनस हो जाएगा 69 में से जब 60X माइनस होंगे तो क्या रहे जाएगा हमारे पास 9X यहाँ पे रहे जाएगा और equal to में यह देखिए यहाँ पे 207 जो यह है यहाँ पे यह माइनस का है और यहाँ आ के क्या हो जाएगा दोस्तों हमारे पास पलस का हो जाएगा अब देखिए पलस के 207 है हमारे पास और मैनस के 108 तो यानी कि 207 में से 108 जब हम मैनस करेंगे तो कितना रह जाएगा हमारे पास 99 यहाँ पे इस साइड में रह जाएगा अब देखिए यहाँ पर 9X है और यहाँ पर 99 है तो यहाँ से X की जो value है दोस्तो वह क्या आजाएगी हमारे पास 11 वेल्यू आ जाएगी यानि कि 99 बटे में 9 करेंगे यहाँ पे मैं करके देता हूँ 99 बटे में 9 करेंगे तो क्या जाएगा 11 आ जाएगा अब देखिए 11 क्या है हमारे 11 x की वेल्यू आई है और जब ये x की वेल्यू 3x और 5x के अंदर रखेंगे तो क्या होगा 3x के अंदर x के value रखेंगे तो 11, 33 हो जाएगा एक जो हमारी जो रकम है वो हो जाएगी 33 और दूसरी क्या होगी 5x की जगे वो 11 रखेंगे तो 11, 55 यानि कि दूसरी क्या हो जाएगी 55 तो हमारी दोनों के दोनों संख्या क्या होगी एक होगी 33 और दूसरी होगी 55 तो हमारा जो आंसर होगा वो C आंसर यहां से आ जाएगा तो दोस्तो इस तरह से आप बिलकुल असानी से एक कोशन कर सकते हैं और दोस्तो अगर आपको यह समझ में ना है अगर कोई confusion रहा हुआ है तो अब देखे दोस्तों यह हमारा जुलाई 2018 के अंदर question आया था इसके अंदर कहाए कि दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात 5 है यदि दोनों संख्याओं में 16 जोड दिया जाए तो उनका अनुपात क्या हो जाता है एक अनुपात 2 हो जाता है same to same यह वही question है दोस्तों उसी तरीके से हमें करना है अब देखे जो संख्या है वो हम x लेके चलते तो अब देखे इसमें 2x माल लिया और दूसरी हमने माल ली 5x माल ली अब देखे यदि दोनों संख्याओं में 16 जोड दिया जाए अब देखे इनमें हम 16 16 एड कर लेते इसमें 16 एड कर लिया और इसमें 16 एड कर लिया पलस में यहाँ पर अब देखे तो उनका अनुपात कितना हो जाता है एक अनुपात 2 हो जाता है इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर यह डिवाइड कर दिये, तो equal to में किसके हो जाएगे, एक वटे, दो हो जाएगा, अब दोबारा इसमें वही करेंगे, cross multiplication, इसकी इसके साथ multiply किया, और इसको इसके साथ multiply किया, अब देखिए, इसमें हम क्या करेंगे, जब 2 को, यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, 2 को हम जब 2X पलस में 16, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आ गया हमारे पास, और equal to में, यह एक है, यहाँ आ गया 5X पलस में 16, यहाँ पर, अब देखिए, 2 दुनी, 4X, 16 दुनी, 32 बराबर में, यह तो एक से multiply करेंगे, तो इतना ही रहेगा, 5X पलस में 16, अब देखिए, अब इसमें क्या करेंगे, यह जो 4X है, इसको यहाँ पर लेके आएंगे, तो यहाँ क्या रह जाएगा, दोस्तों, यहाँ हमारे पास cable X रह जाएगा, यहाँ कि 5X में से, जब 4X जाएगा, तो 1X रह जाएगा, और यह जो 16 है, दोस्तों, 16 को इस साइड में लेके आएंगे, तो यह यहाँ पर क्या रह जाएगा, हमारे पास 16 रह जाएगा, यहाँ कि X की value क्या आ जाएगी, हमारे पास यहाँ पर 16 value आ जाएगी, अब देखिए X यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, 16 आ गया, और अब देखिए, अब जो real जो हमारी संख्या है वो निकालते, 16 को जब 2X और 5X के इंदर रखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर रखेंगे तो 16 दुनी 32, एक संख्या हो वो हमारी 32 आ जाएगी और दूसरी क्या होगी, 16 गुना में 5 करेंगे तो 16 पंजे असी, दूसरी क्या जाएगी हमारे पास 80, तो दोनों की दोनों जो संख्या हो जाएगी, एक तो 32 हो जाएगी और दूसरी हो जाएगी 80, यह हमारा उप्शन नमबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो दोस्तों यहां से भी मैं उमीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा यह कोश्चन, अब हम अगला कोश्चन देखते हैं दोस्तों, यह हमारा जून 2019 के अंदर आया था, अब यह देखे, यह थोड़ा सा उनसे अलग है लेकिन बिलकुल असान है, इसमें कहा है कि यदि 152 को 3, 4, 5 और 7 के नुपात में 4 भागों में विवाजित किया जाता है, तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी, सबसे छोटा भाग क्या होगा, यहाँ पर आप इंगलिस में भी पढ़ सकते हैं, बिलकुल असानी से समझ में आ जाएगा, यानि कि एक संख्या है हमारे पास 152 टोटल, और जो अदर जो संख्या है, जो चार संख्या से मिलके यह 122 बना है, तो इसके लिए बिलकुल सिंपल है, दोस्तों, 3, 4, 5 और 7 इन सभी को आप काउंट कर लिजी, यह कितना होगा, यह हमारा होगा, दोस्तों, 19 हो जाए है, 3, 4, 5, और 7, यह होता है, 19 होता है, यह माल लिया, हमने 19 X हमने माल लिया, अब देखे, X की वैल्यू क्या आएगी, X equal to 152, बटे में 19, अब देखे, दोस्तों, 152 को जब हम 19 से कट करेंगे, तो हमारे पास क्या आएगा, दोस्तों, अभी देख लेते हैं, मैं डिवाइड कर लेता हूं, यहाँ पे आएगा, 8 आएगा, दोस्तों, X की वैल्यू क्या आजएगी, हमारे पास 8 आजएगी, और जब हम 8 को 3X से मल्टिप्लाइ करेंगे, तो क्या आजएगा, हमारे पास 8 तिया 24, यानि की 24 इसका अनसर बिल्कुल उसानी से आजएगा, तो इस तरह से दोस्तों, आप बात का टाइप नहीं, यह अलग टाइप आगया, इसके अंदर, इसके अंदर क्या है, कि यह थोड़ा, बेसिक कोशन है, दोस्तों, इस तरह, इस तरह के कोशन में, कोई ज्यादा हमें, फोर्मिले वगरा की ज़रूरत नहीं पढ़ती, इसमें हम यह कोशन पढ़के देखत एक से पेंतालिस तक की उन विशम संख्याओं को, जो तीन से विवाजित हो, एक अरोही करम में रखा गया है, अब देहीं, दोस्तों, यहाँ पर इंगलिस में पढ़ने की कोशिस करते हैं, इसने कहा है, कि दा ओड नमबर फ्रों वन टू फोर्टी फाइव, ओड नमबर हमें काउंट करना है, और आगे देखी, इसने क्या का है, दा नमबर एट सिक्स्थ पोजिशन, जो छटे नमबर पोजिशन पे जो आए, वो हमें बताना है कि इन में से कौन सा आएगा, अब देखिए, इसके अंदर ओड नमबर कौन से होते हैं, यानि कि तीन की काउंटिं कि छटे नमबर पे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छटे पे क्या आ रहा है, अठारा आ रहा है, तो इसका अनसर क्या हो जाएगा, हमारा उप्सन नमबर ए, इसका अनसर हो जाएगा, तो दोस्तो इस तरह से आप बिलकुल असानी से कर सकते हैं, ये बेसिक कोशन होते है पस थोड़ा सा ध्यान लगाने की जरूरत होती है, इनमें कोई फॉर्मूला यूजर नहीं करना और नहीं कोई जादा दिक्कत वाली बात, अब हम अगला कोशन देखते हैं दोस्तों, ये हमारा दिसंबर 2013 के अंदर आया है, ये भी देखिए, ये भी बिलकुल असान है, इ जिनके अंदर डिफरेंस दो दो का हो, अब देखिए, ये देखिए, छे और चार इन दोनों के बीच में दो का अंतर है, फिर आगे हम देखते हैं कि पांच और तीन के बीच में अंतर है, अब देखिए, आठ और छे इन दोनों के बीच में भी दो का अंतर है, तो इस तरह आपको असानी से यह आजाएगा अब हम अगला कॉशन देखते दोस्तों अगला है हमारा दुबारा फिर दिसंबर 2013 के अंदर यह आया था जीरो से लेके 99 तक कि सभी संख्याय लिखता है कोई वेक्ति यह जो जीरो से लेके 99 तक संख्याय लिखता है उसके बाद क्या करता है इसमें अंक 3 कितनी बार आया अब यह कहरा है कि 3 जो है वो कितनी बार आता है वो हमें पता करना है अब देखिए 3 कैसे कैसे आ सकता है जैसे 3 आ गया 13 आ गया और फिर क्या आएगा जैसे 30 आ गया 31 आ गया 32 आ इस तरीके से यह कहरा है कि 3 जो है वो कितनी बार काउंट हुआ ह यह हमें बताना है तो दोस्तों यह बिल्कुल असान कोष्चन है यह आप करके देखना, सोच के देखना आजाया, इसके अंदर ओईसा कोई नहीं है कि हम इसमें कोई फॉर्मॉला लगा या इसकी कोई ट्रिक है तो यह बिल्कुल असान है आप थोड़ा समझने की कोशिश करना और अगर फिर भी आपको नहीं आए तो मैं कहा रहा हूँ कि आप हमें वर्टसअप कीजिए इस नमबर पर हम आपको इसका पूरा सोलिशन दे देंगे अब ये देखे दोस्तों ये जो कोशिशन है हमारा पहले वाले कोशिशन से बिलकुल डिफरेंट है पहले वाले किया थे हमारे रेसों के कोशिशन थे और सिंपल कोशिशन थे लेकिन इस तरह के कोशिशन क्या है कि ये थोड़े हमें पजल कर देते हैं से पहले इस question को देखते हैं हम इसमें क्या कहा गया है यादाओ अरजुन राजस तथा कमल किर्केट खेलते हैं राजस तथा कमल टेनिस खेलते हैं लेकिन फुटवाल नहीं खेलते हैं यादाओ बैडविंटर नहीं खेलता पर नतुग गॉल्फ खेलता है अब देखिए कितन टेवल बनाके चलते हैं ताकि हमें आसानी से सब कुछ समझ में आ जाए अब देखिए इसमें क्या करेंगे देखिए सबसे पहले यहां से पढ़ते हैं यादाओ अरजुन राजस तथा कमल किर्केट खेलते हैं तो इनकी हम टेवल बना लेते हैं यादव को हम लिख लिए य लिख लिया हमने उसके बाद में अरजुन ये हमने लाइन लगा लिए फिर लिख लिए हमने ए ए की फिर लाइन लगा लिए हमने उसके बाद में राजस राजस का आर लिख लिए फिर ये लगा लिए हमने लाइन उसके बाद में कमल कमल का हमने लिख लिए के फिर हमने ला ये चैरो के चैरो किर्केट खेलते हैं तो यहाँ पर टिक मर्क कर देते हैं कि ये सभी के सभी खेलते हैं किर्केट उसके बाद में देखिए राजस तथा कमल टेनिस खेलते हैं अब देखिए राजस और कमल क्या है वो टेनिस खेलते हैं तो टेनिस का हम यहाँ पे कॉलम बना लेते हैं यह बना लिया राजस और कमल टेनिस खेलते हैं तो इनके आगे टिक कर देते हैं उसके बाद क्या है लेक तो गॉल्फ खेलता है अब देखिए दो चीज और रही आगी यहां पर एक बैडमिंटन आ गया एक गॉल्फ आ गया तो इनका भी हम यहां पर बना लेते हैं यहां पर हमने बी बना लिया बैडमिंटन का और जी बना लिया हमने गॉल्फ का अब देखिए इसमें क्या कह रहा कि यादव जो है बैडमिंटन नहीं खेलता यादव यह रहा हमारा बैडमिंटन यह रहा इस पे हम कट कर देते हैं बैडमिंटन नहीं खेलता परन्तु गोल्फ खेलता है गोल्फ के आगे हम तिक कर देते हैं अब देखिए आगे क्या है अरजुन टेनिस नहीं खेलता अब द क्या है वो बैडमिंटन खेलता है कमल कहां पे हमारा ये रहा कमल कमल क्या है बैडमिंटन खेलता है यहां पे हमने इस पे राइट क्लिक कर दिया अब देखिए कौन केवल क्रिकेट खेलता अब हमें बताना कि ऐसा कौन सा बंद है जो केवल और केवल क्रिकेट खेलता और यह देखिए यह हमारा अरजुन है ठीक है अरजुन केवल केवल किर्केट खेलता और कुछ भी नहीं खेलता यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर हमारा जो आनसर क्या होगा दोस्तों आपको कोशन करना है एक्जाम के अंदर बिल्कुल असानी से आपका आजाया कोई वी confusion नहीं होगा तो चलिए दोस्तों अगला कोशन देखते हैं आगे हमारा कौशन है अब यह देखिए दोस्तों यह कोशन हमारा अभी तक दो बारे है और अब की बार भी मेरे को सक है कहीं ऐसा कोशन ना आ जाए तो मैं करवा देता हूं यह देखिए जनवरी 2017 के अंदर कोशन आया था इसमें कहा है कि निमन लिखित मेंसे सतत परकार के डेटा की पहचान कीजिए सतत परकार का डेटा वो हता है जो कंटिनियूस जो कंटिनियूस चलता रहे उसे हम कहते हैं अब देखिए कंटिनियूस का मतलब यह है कि जो चलता रहे चलता रहे जिसका कोई पैटरन ना हो उसे हम कहेंगे अब देखिए इसमें किस तरह से इसे हम आइडें चार बोलता है, कितनी बोलता है, यह हमें पता है, ठीक है तो यह continuous नहीं होगा, उसके बाद में घर में बच्चों की संख्या, यह भी हम अच्छे तरीके से identify कर सकते हैं, कि एक घर में चार बच्चे, 10 बच्चे, कितने बच्चे, वो हमें सभी का पता होता है, अब आगे कि सह सहर की जनसंख्या ये भी हम अच्छे तरीके से बता सकते कि एक सहर की संख्या कितनी आई इतने लाख मरव देखी में च्छात्रों का वजन हो दूसरे बच्चे का साधे चालिस किलो हो तीसरे बच्चे का 35 किलो हो तो उपर नीचे उपर नीचे ये इस तरीके से हो सकता है इस तरीके से continue हो सकता है ये हम ये नहीं कह सकते कि एक कलास है उसके अंदर सभी बच्चों का वजन है वो 45 kg यह ऐसे हम नहीं कह सकते बिलकुल सही रूप से इसको नहीं कह सकते तो इसका जो आंसर होगा यह कख्षया में च्छात्रों का वजन इस तरीके से इसको इडेंटिफाइक करेंगे दोस्तों हमारी तरह से इस तरह से इस question का answer देंगे अगर किसी दोस्त को इस question का answer देने का और वी कोई तरीका पता है तो वो आप हमें comment box के जरीए बता सकते हैं लेकिन हमारे तरफ से यही एक तरीका इस तरीके से हम इसका answer निकाल सकते हैं तो दोस्तो आज के लिए वसी तरह ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो उसी वीडियो को लाइक किजिए share किजिए comment किजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो इस तरीके से सभी 10 unit के जो question है आपको अलग-अलग किये हुए मिलेंगे इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 unit के live mock test देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा paid course से जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वर्टसप नमर पर contact कीजिए हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का सवागत है हमारे यूट्यूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तों आज हम आपको ऐसे question दिखाने वाले हैं जो सन 2008 से लेकर जूम 2019 तक आए हैं और काफी बार तो ऐसा होता है दोस्तों इन question में बिल्कुल डि दोस्तों नेट के अंदर हमेशा question repeat होते हैं अगर उन question को हम अच्छे से देख लेते हैं तो बिल्कुल असानी से हम exam कर सकते हैं और अपना net plus में जियारह बिल्कुल असानी से हो सकता है तो दोस्तों ये वीडियो अप पूरा तो सबसे पहले हम देखते कि ऐसे कौन से question है ज के लिए किस कीमत पर बेचना होगा यहांजे देखें यह क्या कह रहा है इसे समझने की कोशिस किजिए कोई वस्तु है उसे हम 11% हानी पे 178 रुपए में बेचते हैं उसी वस्तु पर अगर हमें 11% का लाब चाहिए तो उसे कितने रुपए में बेचना होगा यहां पर बात कहे रहा है अब यही कोशन देखते हैं दोस्तों दोबारा कब आया है यह देखें दोस्तों यह हमारा 26 जून 2019 मौर्निंग का पेपर है इसके अंदर यह कोशन देख सकते है 25 इसमें कहा है एक परसन इंशूर 10% लोस बाइ सेलिंग ए वोच फोर रेट अठारा सु रुपए यानि कि एक व्यक्ति है जो 10% हानी पर किसी वस्तु को यानि कि वोच को अठारा सु रुपए में बेचता है अट वट प्राइज सुड द वोच वी सुड टू अर्न 10% प्रोफिट यानि कि उसी वोच को 10% लाब कमाने के लिए कितने रुपए में बेचना होगा यहाँ पर दोवारा फिर यह कोशन आया है यहाँ पर आप देख सकते हैं तो दोस्तो अब बात करते कि यह तीनों के तीनों कोशन किस तरह से हम करेंगे यह देखे दोस्तों यह कोशन करने से पहले सबसे पहले हमें इनका फॉर्मूला पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है इन दो अब देखे 11% लाब कमाने के लिए किस कीमत पर बेचना होगा यानि कि यहां पर हमें विक्रे मुल्य पता करना तो इससे पहले हमें करे मुल्य पता होना चाहिए कि वो वस्तु कितने रुपे में उसने खरीदी है वो हमें पता होना चाहिए ठीक है तो इसका जो फॉर्मूला है वो यहां पर यह दिया हुआ है दोस्तो हानी होने पर करे मुले करे मुले वो होता है दोस्तो जिस कीमत पर हम कोई वस्तु खरीदते हैं और विकरे मुले वो होता है जिस कीमत पर हम कोई वस्तु बेचते हैं अब देखिए हानी होने पर करे मुले क्या होगा विकरे मुले ग और हानी प्रतिसत क्या होगी हमारी 11 प्रतिसत होगी तो अब इसका हम क्रे मुल्य निकालते हानी होने पर क्रे मुल्य अब क्रे मुल्य को हम यहां पर के लिख देते हैं यहां पर क्रे मुल्य हमने के लिख दिया यह क्या होगा दोस्तों यह होगा हमरा विक्रे मुल्य गुना म 100 बटे में 100 माइनस में जो हानी प्रतिसत है वो लह देते हैं हानी प्रतिसत कितना अपना यहां पी 11 प्रतिसत है तो अब इसमें पूरा कब पूरा लिखते हैं इसमें विक्रे मुले कितना है 758 गुना में 100 बटे में 100 माइनस में 11 अब यह देखें एक 58 को जब 100 से मल्टिपलाइ करेंगे तो क्या आजाएगा दोस्तों हमारे पास ये आजाएगा 148 और लाश में 20 लग जाएगी और फिर नीचे क्या होगा 100 में से जब हम 11 माइनस करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों हमारे पास 89 यहाँ पे आजाएगा जब हम 17800 को इसको 89 से कट करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या आजाएगा अब 11 परतिसत लाब कामाने के लिए किस कीमत पर बेचना होगा अब हमें इसका विक्रे मुल्ले निकालना यानि की सेलिंग प्राइज हमें निकालना है और ये जो अभी हमने दोस्तो निकाला ये है कोश्ट प्राइज है हमारी ठीक है अब देखी यहाँ पर आप द्यान में रखे ले ना हमने जो कोश्ट प्राइज हो कितनी निकालनी है निकाली है 200 रुपे निकाली है और 200 रुपे निकालने का जो फॉर्मॉला ये है और यह formula मैंने आपको पीछे भी दिखाए था वहाँ से आप note कर सकते हैं अब हमने यहाँ पे cost price निकाल ली यानि कि CP निकाल ली अब हम selling price निकालेंगे SP निकालेंगे कैसे निकालेंगे अब देखी इसका जो formula है दोस्तों इसका formula यह है लाब होने पर विक्रे मुले क्या होगा इसका जो formula है करे मुले इंटो में 1 प्लस में लाब पर 30 बटे में 100 अब देखी यह इसके अंदर हम रखके देखते हैं अब देखी जो SP हमारा selling price हमें निकालना है selling price क्या होगा दोस्तों यह था हमारा cost price CP अब देखी selling आपे मैं लिख भी देता हूं ताकि आप confused ना हो यह हो गया विक्रे मुले और यह हो गया हमारा करे मुले अब देखी अब into में 1% में जुलाब है हमारा profit है profit परतिसत बटे में 100 ठीक है यह हमारा formula है अब देखी इसको हम किस तरह से करेंगे एक मिनट यह थोड़ा छोटा लिख लेता हूं मैं यहाँ पर अब देखी इसके अंदर हम पूरा का पूरा formula के अंदर put करते हैं अब देखी जो विक्रे मुले वो निकालेंगे तो यहाँ पर करे मुले कितना निकाला था दोस्तों हमने 200 रुपे निकाला था into में एक जमा में जो profit है profit कितना है 11% बटे में यहाँ पर हमने लिख दिया 100 अब देखी है अब क्या करेंगे हम यहाँ पर मैं थोड़ा erase कर दि अब 100 को इससे मल्टिप्लाइ करेंगे एक के साथ तो 100 रहेगा 100 जमा में 11 यानि कि यह हो जाएगा दोस्तो हमारे पास 111 बटे में 100 यह दोस्तो इस तरीके से जो जमा करते हैं यह हम सबी को आता है नॉर्मल चीज है साइद यह मेरे को बताने की जरूरत नहीं बिल्कुल बेस हमारे पास यहाँ पर आज जाएगा और 220 जो है दोस्तो हमारे उप्सन नमबर सी में दिया हुआ है इसका आंसर तो इस तरह से आप बिल्कुल असाने से कोश्चन निकाल सकते हैं दोस्तों और मेरे को लग रहा है कि साइद आप थोड़ा कन्फ्यूज हो सकते हैं इसके आप सभी केवल और केवल एक चीज ध्यान देना यहाँ पर यह जो दो फॉर्मूले हैं आप इनको रट लेना याद कर आप इन दोनों को जरूर याद रखना क्योंकि इसी के बेस पर हमारा कोश्चन निकलेगा अब देखिए अब हम अगला कोश्चन करने की कोशिस करते है यह जो कोश्चन आया हमारा 26 जून 2019 को आया था यह कोश्चन करने की कोशिस करते हैं अब देखिए इसके इंदर क्या कहा है कि एक जो है वोच है वो दस परतीसेत हानी पे 18 सु रुपे में बेची जाती है तो दस परतीसेत लाब कपाने के लिए उसे कितने रुपे में पता करना है यानि कि CP हमें पता करना है अब देखिए इसका वही फॉर्मुला जो मैंने अभी आपको बताया था यानि कि करे मुले करे मुले किसके एकुल होगा दोस्तों इंगलिस में से हम CP कहेंगे यह क्या होगा हमारा जो विक्रे मुले गुना में 100 बटे में 100 माइनस मे जो हमारा loss हुआ है वो ठीक है अब विक्रे मुल्य हमारे पास यहां पे कितना है यहां पे 1800 रुपई गुना में 100 हमने कर दिया बटे में क्या होगा 100 माइनस में लोस कितना था हमारा 10 यानि कि 10 जब 100 में से माइनस करें तो यह क्या जाएगा अपने पास 90 हो जाएगा और तो यह टोटल यहां पर क्या आजाए या दोस्तों हमारे पास 2000 रुपे आजाएंगे अब देखी यहां पर 2000 रुपे हमारा क्या है Sailing Price है SP है ठीक है अब थोड़ा सा एक वार फिर से मापको समझा देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो यह देखी करे मुल्य हमें निकालना है यह देखी यह हमारा विक्रे मुल्य है 10% लाब पर 10% हानी पर किसी वस्तू को 18 सुरुपे में बेचा जाता है और जो चीज बेची जाते वो क्या होता विक्रे मुल्य होता है अब आगे देखी इसमें क्या का है अब 10% लाब कमाने के लिए उसे किस कीमत पर बेचा जाएगा अब बेचने से पहले हमारे पास करे मुल्य होना चाहिए और CP जो है इसका जो फॉर्मुला था वो मैंने पीछे भी बताया है यानि कि विक्रे मुल्य गुना में 100 बटे में 100 माइनस में जो हमारी हानी हुई है वो तो ये सारे के सारे फॉर्मुले में जब हम इस कॉस्चन को रखेंगे तो हमारे पास 2000 आ जाएगा अब देखिए 2000 हमारा क्या आया है ये हमारा विक्रे मुल्य यानि कि सेलिंग प्राइज आया है अब हम आगे इस question को करने की कोशिस करते हैं, अब देखिए अब हमें विक्रे मुले निकालना है, विक्रे यानि कि विक्रे को V से denote कर देते, इसको इंगलिस में SP, ठीक है, अब देखिए अब जो formula था, हमारा वो था, क्या था, करे मुले यानि कि CP इंटो में 1% जमा में, जो हमारा profit है वो P, बटे में 100 यह हमने कर दिया, ठीक है, अब देखिए इसके अंदरम पूरा का पूरा रखने की कोशिस करते हैं, परे मुले कितना था दोस्तों हमारे पास 2000 उपई इंटो में 1, जमा में profit कितना है 10% है, बटे में 100 अब देखिए, अब वही काम करेंगे, जो पीछी किया था, हमने 2000 का 2000 रखेंगे, 100 को जब 1 से गुना करेंगे तो कितना आजाए हमारे पास, 100 ही आएगा 100 में जब 10 एड़ करेंगे, तो 110 आजाएगा तो यहाँ पर क्या होगा, दोस्तों हमारे पास यहाँ पर मैं लिखे देता हूँ, उरुकिये, यह एक मिनट, यहाँ पर लिखे देते हैं, थोड़ी जगह की प्रोब्लम है, गुना में यहाँ पर 110 बटे में, यहाँ पर हमारे पास 102 जिरो से हमारी यह, 2 जिरो कट गई, अब देखिए अब 20 को जब हम 110 से गुना करेंगे तो यह क्या जाया, दोस्तों हमारे पास 2200 रुपए आ जाएगा, और जो 2200 जो आनसर है, दोस्तों यह हमारा उप्शन नमबर 3 के अंदर दिया हुआ है, तो दोस्तों यहाँ से आप बिलकुल असानी आए तो हमें बताना, अब देखिए दोस्तों हम अगला कोशन देखते हैं अगला जो कोशन है, वो हमारा लोस और प्रोफिट से बिलकुल अलग है यह है हमारा जो टाइम और डिस्टेंस है उससे कोशन है, इस तरह के कोशन भी हमारे आए हैं अब देखिए इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है टू साइकलिस्ट स्टार्ट फ्रों दा सेम पैलेस इन अपोजिट डाइरेक्शन यानि कि दो साइकल वाले हैं वो अपोजिट डाइरेक्शन के अंदर जा रहे हैं वन गोज ट्वार्ड नौर्थ एक बंदा है वो नौर्थ की तरफ जा रहा है नो किलोमेटर परती हावर की स्पीड से और जो दूसरा जो बंदा है अदर गोज ट्वार्ड साउथ दस किलोमेटर पर हावर की स्पीड से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ बिलकुल असान भासा में देखिए ये एक पॉइंट है हमारे पास यहाँ पे दो साउइंकल वाले हैं अब एक क्या कर रहा है कि वो नौर्थ की तरफ जा रहा है और जो दूसरा है वो साउथ की तरफ जा रहा है दोनों के दोनों अलग अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे है अब एक बंदा है जो वो है नाइन किलोमेटर पर हावर की स्पीड से जा रहा है और जो दूसरा है वो दस किलोमेटर की स्पीड से जा रहा है अब आगे इसने का है कि what time will we take to be 47.5 km apart यानि कि दोनों एक दूसरे से साधे 47 km दूर जाने में उनको कितना टाइम लगेगा ये बात ये यहाँ पे पूछ रहा है अब देखे दोस्तों ये कोशन अगर ऐसे देखा जाए तो काफी difficult है पता नहीं क्या है कोन कहां पे जारा समझ में नियारा कैसे होगा ये कोशन लेकिन अगर इसे ध्यान से देखा जाए तो हम इसे बिलकुल असानी से कर शकते हैं ये देखे दोस्तों अब थोड़ी सी common sense लगानी है हमें कि ये जब चलेंगे तो दोनों एक साथ चलेंगे और जो time लगेगा दोनों में बराबर बराबर time लगेगा अब देखे यहां पर ये साधे 47 47 की बात कर रहे हैं तो इसके लिए अगर हम दोनों को 2 गंटे लगाते मान के चलिए इसमें भी 2 गंटे लगाते हैं इसमें भी तो ये क्या होगया 9 दुनी 18 गंटे होगे यह कितने होगे दोस्तों यह 38 गंटे हमारे पास हो गए तो सबसे पहली बात हमारी क्या आ रही है दोस्तों या तो A option होगा या फिर हमारा çiare option यानि की fourth option होगा इन दोनों option में से एक होना चाहिए अब हमें क्या करना है दोस्तों इसके अंदर हम ये दोनों के दोनों यूज करके देखेंगे एक बार तो ये यूज करके देखेंगे एक बार ये यूज करके देखेंगे अब देखें इनको हम कैसे लागू करेंगे ये देखेंगे अब हम ये धाई घंटे ये धाई घंटे लेके चलते हैं धाई गंटे का मतलब कितना होता है दोस्तों हम यहाँ पे लिख लेते हैं 2.5 multiply by 9 कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा जब हम धाई को 9 से multiply करेंगे तो दोस्तों हमारे पास क्या आजाएगा साधे 22 km आजाएगा अब दूसरा जो 10 है इसको use करके देखते हैं 10 गुना में अब 12 से फिर इसमें धाई घंते करेंगे तो क्या आजाएगा दोस्तों हमारे पास यह आजाएगा यह आजाएगा दोस्तों हमारे पास 25 अब इन दोनों को जब हम पलस करते तो यह आजाएगा दोस्तों हमारे पास बिल्कुल असान हो जैंगे अब हम दोस्तो अगला कोश्वन देखते हैं अगला हाँ यह कोश्वन देखे दोस्तो यह कोश्वन भी अभी तक बोहुत बार आ चुका है और यह कोश्वन अब दुबारा आने स्व we start हो गये पहले क्या था यह सं 2011 से पहले पहले काफी question आये हैं ये question बिलकुल असान है दोस्तो इस तरह की question कैसे होते हैं ये जैसे हमने coding recording करवाई थी उसी से related question है और उस time हम करवाना भूल गए थे तो अब कर लेते हैं अब देखी इसने कहें कि bet bet को कोई आदमी 23 लिखता है और cat को 24 लिखता है तो bowl को किस तरह से लिखा जाएगा अब देखी bet को 23 किस तरह किसे लिखते हैं अब देखे मैंने बता रहे था B है वो कितने पे दोस्तो 2 पे है A है वो कितने पे 1 पे T कितने पे 20 पे अब इन तीनों को plus किजिए यह कितना हो गया हमारे पास 23 हो गया इसी तरह किसे cat है cat हम यहां पे लिखे लिखते है cat अब देखे cat C कितने पे 3 पे A कितने पे 1 पे T कितने पे 20 पे और यह कितना हो गया दोस्तों यह हो गया हमारे पास 24 यानि कि 24 हो गया इसी तरह किसे bowl है बॉल कितने नंबर पे आएगा दोस्तो तो बॉल के लिए आप यहाँ पे लिखे लीजिए ब, A, double, L तो B कितने पे, 6, 2 पे, A कितने पे, 1 पे, L कितने पे, 12 पे और L दुबारा कितने पे, 12 पे, अब इन सभी को प्लस कीजिए पलस करने पर क्या होगा दोस्तों 12, 12, 24, 25, 26, 27 ये कितना आगा 27 यहाँ पर आगा तो इस कांसर क्या होगा अप्सन नंबर A इस कांसर हो जाएगा तो इस तरह से बिलकुल असानी से कर सकते हैं और ऐसे ही ये हमारा कोशन है दोस्तों ये कोशन आप करके देखना बिलकुल असान है बिलकुल असान है ये करके देखना और इसके अलावा जैसे हाँ एक ये कोशन है दोस्तों ये कोशन भी पहले आया है काफी बार आये हैं इस तरह के कोशन ये कोशन भी हमारे लिए करना जुरूरी है अब देखी इसमें इसने क्या कहा है इने सर्टेन कोड 786 को क्या लिखा जाता है study very hard 786 को क्या लिखा जाता है दोस्तों study very hard और 958 को क्या लिखा जाता है hard work pace ये लिखा जाता है और 645 को क्या लिखा जाता है study and work इस तरीके से इनको लिखा जाता है तो आगे ये कह रहा है which of the flowing is the code very अब very के लिए क्या सब्द यूज होगा 8 होगा 6 होगा 7 होगा या cannot be determined इन में से क्या होगा अब देखिए इस तरह के कोशन कैसे करेंगे बिलकुल असान बस थोड़ा सा ध्यान देने की आवा सकता है अब देखिए यहां पे 786 को study very hard लिखा जाता है और 958 को hard work page लिखा जाता है अब सबसे पहले इन दोनों के अंदर देखिए 786 और 958 के अंदर क्या चीज common है यहां पे आप 8 देखिए 8 इसमें भी है और इसमें भी है ठीक है और दूसरी चीज़ यह देखिए कि इनके अंदर study very hard यहां से यहां तक और hard work page इन दोनों के अंदर क्या common चीज़ है इन दोनों के अंदर आपको क्या लग रहा है अब देखी इसके अंदर hard है और इसके अंदर भी hard है अब इसका मतलब क्या है दोस्तों जो hard है hard को हम क्या दे देँगे mark 8 देँगे 8 हम माल लेंगे अब हम आगे चलते हैं अब 645 को क्या लिखा जाता है रुके मैं erase कर लेता हूँ यहाँ पर रुके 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 हाँ अब देखी 645 को क्या लिखा जाता है study and work लिखा जाता है तो अब देखे study and work study की बात कहाँ पर चल रही है अब यहाँ यहीं पर चल रही थी और इसमें देखिए यहाँ पर study है और इसमें भी study है तो इन दोनों में 786 में और 645 में क्या common है वो चीज देखीए अब देखिए यहाँ पर 6 है और इसमें भी 6 है तो 6 का मतलब क्या हो गया दोस्तो study हो गया ठीक है तोесте हैं तो यहाँ पर हम क्या लिखे लेते हैं अब आगे हम क्या देखते हैं कि ये कहरा कि which of the following is the code very very जो code है उसका मतलब क्या होगा अब देखी very कहां पे कौन से sentence में है 786 वाले में study very hard अब देखी study का हमने 6 निकाल लिया hard का हमने 8 निकाल लिया तो हमारे पास क्या बच गया very बच गया only और यहां पे कौन साकसर बच गया यहां पे हमारे पास बच गया only 7 बच गया क्योंकि 8 और 6 का हमने दोनों का code निकाल लिया है तो very का क्या हो जाए है दोस्तों हमारे पास 7 इसका अंसर हो जाएगा तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल असानी से इस तरह की question कर सकते हैं और हम आपको बार-बार कह रहा हूं कि अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रेसान है कोई question समझ में ना है तो प्लीज आप हमें WhatsApp पे message कीजिए WhatsApp नंबर हमारा यह है यहाँ पे आप message कीजिए हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिश करेंगे तो दोस्तों आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाएए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके, thank you दोस्तो दोस्तो अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्श भी जोइन कर सकते हैं इसके इंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोर्स देते हैं तेटिकल वीडियो देते हैं इसके साथ 2012 से लेके दिसमर 2019 तक आपको सभी 10 यूनिट के लाइव मोक टेश्ट देते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा पेड कोर्श जोन करना तो जल्दी से जल्दी हमें इस वाट्सप नमर पर कॉंटक्ट कीजिए तो उसके इंदर एक और टोपिक नया एड़ हुआ है मैथमेटिकल रिजिनिंग में साधान ब्याज मोल धन और मिसर धन वगरा के बारे में ये टोपिक एड़ हुआ है इसमें से 2019 में कोशन आए है एक दो पहले इसमें से कोशन नहीं आए तो संभावना है कि आगे जो हो हमारा दिसमर का उसमें कोशन आ सकते हैं तो देखते हैं कि ये कोशन कि शतरह से होंगे इसमें देखे दोस्तों वैसे तो हमने जो हमारी पिछली क्लासों होती थी, दसमी कलास में हमने पढ़ा है, आठमी कलास में पढ़ा है, साधान व्याज क्या होता है, मूल धन क्या होता है, चकरवरती व्याज क्या होता है, वही कॉंसेप्ट है हमारा लेकिन अब थोड़ा सा हमें इसे रिवाइज करने की जरूरत है, अब देखिए, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि साधान ब्याज जो होता है उसका फॉर्मूला क्या है और साधान ब्याज मूलधन वगरा क्या होते ही देखते हैं देखिए सबसे पहली बात आती है मूलधन मूलधन क्या होता है मूलधन वो होता है दोस्तों जो हमारी सुरू की जो कोश्ट होते है जो पैस चत्वी लिया हुआ होता है उसे हम कहते है रेट या दर कहते है फिर समय यानि कि कितने टाइम के लिए हमने व्याज लिया है तो वो होता है और उसके बाद में जैसे कि हम बात करते है कि साधान व्याज निकालने का फॉर्मॉला क्या है तो इसका है दोस्तों मुल्धन गुना में आता है दोस्तों अगर हमारे पास दर निकालने हो दर नी दी ब्याज मुलधन समय दिया हुआ हो तो दर कैसे निकालेंगे तो इसका फॉर्मला यह है दोस्तों ब्याज गुना में सो बटे में मुलधन गुना में समय तो इस तरह से निकाल सकते हैं उसके बाद है दोस्तों अगर हमारे पास समय ना दिया हुआ हो और मुल्धन दिया हुआ हो दर ब्याज दियुए हो तो इसका फॉर्मॉला ये है ब्याज गुना में सो बटे में मुल्धन गुना में दर और उसके बाद जो एक और important आता है वो है दोस्तो चकरवर्ती व्याज अब चकरवर्ती व्याज का जो formula वो यह है दोस्तो मूलधन into में one plus में दर बटे में so यह इसका formula है और इसकी जो power है दोस्तो वो होगी समय होगी और उसमें से फिर जो मूलधन हमारा है वो हम माइनस कर देंगे और एक और चीज इसके अंदर आती है दोस्तो वो है मिस्र धन मिस्र धन क्या होता है ब्याज पलस में मूलधन का जोड होता है तो दोस्तो यह basic formula है आप एक और इन सभी को देख लेना याद कर लेना जैसे तैसे करके क्योंकि इसमें से question आने की काफी संभावना है दोस्तो अब इसमें यह देखते हैं दोस्तो एक question है इसको करके देखते हैं सालाना 12% की दर से एक निश्चित रासी को दोगना होने में कितना समय लगेगा यह कहरा है कि हमारे पास कोई रासी है और उस पे 12% का ब्याज लगाते हैं तो उसे दोगना होने में कितना time लगेगा यह हमें दिया हुआ है यहां पे रासी है वो नीदी हुई वो हमें अज्यूम करनी पड़ेगी अब हम मान के चलते हैं कि हमने मान लिया कि जो मूल धना है हमारा वो हमने मान लिया दोस्तो दोस्तो हमने मान लिया और जो दर है दोस्तों दर कितनी है यहाँ पे 12% यह दोस्तों माना है दोस्तों यह एजूम किया है हमने और अब देखे इसके अंदर क्या पूछा है ताइम हमें निकालना है समय यहाँ पे हमें निकालना है और जो ब्याज है दोस्तों ब्याज क्या होगा अब देखे इसके तो यहां पर इसने कहा है कि एक निस्षित रासे को दोगना होने में यानि कि वो दोगना हो जाते है कुछ टाइम बाद में कितनी हो जाते हैं दोगना हो जाती है ठीक है और अब हम देखते हैं कि ये हमारे पास ब्याज आ गया तो इसका समय कैसे निकालेंगे ये देखिए अब देखिए दोस्तो ब्याज यहाँ पे हमने निकाल लिया 200 रुपए निकाल लिया ठीक है अब यहाँ पे टाइम निकालेंगे टाइम किस तरीके से निकालेंगे उसका फॉर्मला देखिए दोस्तो यहाँ पे ब्याज गुना में 100 बटे में मुलधन गुना में दर तो यहा हमारे पास 200 ही हमारे पास मुल्धन था हमने माना था ना कि माना कि सरू के जो हमारे अमाउंट होगी वह 200 रुपए और जमा में यह क्या दर दर कितनी हम 12% अब 200 से 200 कट गया अब 12 से जब हम 100 को कट करेंगे तो कितना जाए दोस्तों 8.33 यहां हमारे पास आएगा और 8.33 को हम क्या कह सकते दोस्तों 8 साल और 4 महीने हम इसको कह सकते हैं तो इस तरह से यहां पर इसका अंसर डी आ जाएगा तो इसी तरीके से थोड़े complicated question देंगे वो हमें करने होंगे लेकिन आप practice करोगे तो आपको यह सभी के सभी question आजाएंगे आप इन formula को याद रखना अब यह देखे दोस्तों यह जो question है हमारा इस तरह के question June 2019 के अंदर आए थे और इसके अंदर क्या कहा जाता कि इसके अंदर हमें के series दे दी जाते जैसे एक से लेके 50 तक सो से लेके 200 तक और उनमें पूछा जाता है कि इनमें even number का जोड क्या होगा या natural number का जोड क्या होगा तो इन question को हम किस तरह कैसे करेंगे बिलकुल असानी से यह देखते हैं यह देखे इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है कि find the sum of all first 50 natural number इसने कहा है कि सरू के 50 प्राकरतिक संख्याओं का योग क्या होगा सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि प्राकरतिक संख्याओं क्या होते हैं प्राकरतिक सं संख्या कहते हैं natural number कहते हैं तो यह कहते हैं एक से लेके 50 तक जो संख्या है उनका जोड कितना होगा वो हमें बताना है अगर हम ऐसे manually जोडने लगे एक दो तीन चार पांस तो ऐसे में हमारा बहुत ज़्यादा time लग जाएगा अब देखें इसे formula के थरू की इस तरह से करे होंगे यह देखें इन्होंने काए कि natural number और natural number का formula यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है अब बात आते हैं एन एन यहाँ पर क्या होगा एन वह होगा जो सबसे last की जो ट्रम हमें दी हुई होते हैं वह एन होता है अब देखें इसमें यह formula में put करके देखते हैं एन यानिकी 50 इन्टू में एन पलस में यानिकी 50 पलस में यहाँ पर हमने कर दिया और बटे में 2 हमने यहाँ पर कर दिया इस तरीके से अब देखें दो से यह 50 कटेगा तो कितना यह 25 यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा और यहाँ पर क्या आएगा आगे हम लिखे लेते 25 इन्टू में 51 ह हो गया ठीक है अब 25 को 51 से जब हम multiply करेंगे तो I think 1275 यहां पर इसका अंसर आ जाएगा तो इस तरह से बिलकुल असानी से आप कर सकते हैं दोस्तों और ज्यादा से ज्यादा पांच सेकंड लगते हैं यह सब करने में लेकिन अगर आप मैनुवली तरीके से करते हैं जोड़ जोड़ के देखते हैं तो उसमें बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है तो इसलिए हमें फॉर्मूले भी याद होना जरूरी है फाइंड दस सम ओफ आल फर्स्ट फिप्टी इवन नमबर यहां पे अगर इवन नमबर दे दिया जाए तो हमारा फॉर्मूला क्या लगेगा n into by n plus by 1 इसका क्या होगा 50 into by 50 plus by 1 तो ये क्या आ जाएगा दोस्तों 50 into by 51 जब हम 50 और 51 को multiply करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आ जाएगा 2550 इसका अंसर आ जाएगा तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से इसको कर शकते हैं और अगर ये odd number की बात कर ले यानि कि विसम संख्या की बात कर ले तो उसका formula ये लगेगा even वो होते जैसे 2, 4, 6, 8, 10 को हम even number कहते हैं तो ये question वैसे ज्यादा बार तो नहीं आया है अभी आया है June 2019 में आया है पहले इस तरह का कोई question नहीं आया है तो आप थोड़ा सा ध्यान दे लेना वैसे बहुत ज़्यादा important तो नहीं है ये और आगे देखते हैं दोस्तों ये जो question है हमारा करीब 3-4 बार अभी तक आ चुका है और ये June 2019 के exam में भी आया था इस तरह का question इसमें क्या होता है दोस्तों चार चीज़े दिवी होते हैं और उनमें पूसा जाता कि कौन सी चीज दूसरी चीज़ों से अलग है वो हमें बताना है अब इसमें जैसे लखनव, रिशी केस, इलावाद, पटना यहाँ पे दिया हुआ हमें बताना कि कौन सा अलग है यहाँ पे जो लखनव है दोस्तों वो सबसे अलग है क्योंकि लखनव जो है गोमती के किनारे बसता है और रिशी केस, इलावाद और पटना यह गंगा किनारे बसते हैं तो इस तरह से हमें अलग देखना कि कौन सा अलग है अब इस से रिलेटिड कुछ और कोशन देख लेते ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए अब यह देखे दोस्तों उधान 48 एक सब्द का चैन करे जो सम्हू में दूसरे सब्दों से मेल नहीं खाता अब देखें यहां पर कलेंडर है तिथी है मास है दिवस है अब यहां पर बिलकुल असानी से हम देख सकते कि कलेंडर मास तिथी यह सारे कि सारे किसके अंदर आती है कलेंडर के अंदर आती है यह जो तीनों BCD कलेंडर के पार्ट है तो जो क्लेंडर है वो थोड़ा अलग हो जाएगा इससे आगे की 49 नमबर उधारन है निमल लिखित ऐसे सब्दों का चैन करे जो सम्हों में दूसरे सब्दों से मेल नहीं खाते अब देखे मयूर दिया है, गिद दिया है, हंस दिया है, चिडिया दिया है तो इसके अंदर जो हंस बिलकुल अलग हो जाएगा, क्यों हो जाएगा दोस्तों इन सब में केवल हंसी जलपक्सी है, हंस के जो पानी में तैरता है लेकिन और जो चिडिया गिद है, वो मयूर वो पानी में तैरते नहीं है हाँ वैसे नॉर्मली तैर सकते हैं, वो लेकिन उनकी फित्रत नहीं है तैरना जादा तर हंस ही पानी के अंदर तैरता हुआ हम देखते हैं और इसके अलावा जैसे इस तरह के कोशन भी आ सकते हैं हमारे एक्जाम के अंदर कि इन्हों ने दिया वह जैसे लोहा कोपर, अब जिंक के आगी क्याएगा वो हमें बताना है तो सबसे पहले हमें इन दोनों के अंदर रिलेशन देखना होता है इन तीनों के अंदर भी हमें रिलेशन देख सकते हैं क्या रिलेशन है और फिर इसमें से देखते है कि कौन इनमें से मैच कर रहा है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो निकल और लोहा पावर जिंग ये क्या है कि सॉलिड स्टेट में होते हैं तो ये क्या होगा ठोस धातू होगी है हमारी option number 6 का बिलकुल सही हो जाएगा लेकिन जो A, B और D क्यों नहीं होगा वो solid state में नहीं होता जो carbon जो होती है वो क्या होती है गैस के रूप में होती है जो पारा जो होता है वो हमारा liquid रूप में होता है तो इस तरह से ये जो nickel जो है कौन सा मेल खाता है अब देखिए इसने दिया है टमाटर, पालक, तिल और मुंगफली अब देखिए यहाँ पे आलू, गाजर मुली यह तीनों के तीनों क्या है जमीन के अंदर उगते हैं यानि कि as a z टाइप में होते हैं इसी तरीके से जो मुंगफली है वो भी जमीन के अंदर उगती है तो यहाँ से हमारा आंसर क्या जाए दोस्तों, option number D हमारा आंसर आ जाएगा तो दोस्तों, यह थे आज के हमारे question कुछ important question थे जिनके संभावना बनती है आ गयाने की तो दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगे तो शी वीडियो को like कीजिए, save कीजिए, comment कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पलीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन जरू दबाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियोस को सानी से देख सके Thank you दोस्तो हमें इस WhatsApp नमबर पर कॉंटेक्ट कीजिए